Hello guys, welcome to online benchers, the one stop solution. फटाफट फटाफट कमेंट करें कौन कौन लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। आज की क्लास आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि यह history की शुरुआत है। इतिहास एक ऐसी चीज जिसके बारे में बड़े ही विवादास्पद तथ्य सामने आते रहे हैं। जैसे अभी बात करें तो इतिहास पर चर्चाएं सिनौली की खोज के बाद बेहद बड़े रूप में सामने आनी शुरू हो गई। सनौली की खोज ने इतिहास को नए सिरे से देखने की हमारी पूरी कवायद शुरू कर दिया है और यही कारण है कि ये सेक्शन आपके एग्जाम के लिहाज से कंटेम्प्रेरी रूप में बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। तो जल्दी जल्दी कमेंट करें कौन कौन लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट करें गाइज। जय हिंद दीपक जी, इमरान जी, प्रतीक जी, जय हिंद to all of you. Kamna Pradhan ji, Mitali Jha ji, जय हिंद टू ऑल ऑफ you. जल्दी जल्दी कमेंट करें, लाइक और शेयर जरूर करते रहें। प्रतीक सिन्हा जी, फटाफट फटाफट आज जो है बात करेंगे हम Stone Age की, पाषाण युग की, बट उससे पहले कुछ बेसिक जानकारियां आपको देनी हैं जो आपके लिए बेहद जरूरी हैं। ठीक है, अगर अभी तक जो है आप लोग ऑनलाइन बेंचर से नहीं जुड़े हुए हैं तो ऑनलाइन बेंचर के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इंडिया की बेस्ट टीम यहां पर है। तो आप जो है देख सकते हैं बेस्ट टीम में सभी को, रणधीर सर मैथ के लिए, doctor Zubair Ehsani sir science के पोर्शन के लिए, doctor Amit Sisodia sir English के लिए, पॉलिटी और गवर्नेंस के लिए Kashif Ansari sir, Neha Joshi ma'am reasoning के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए चंदन रोशन सर इकोनॉमिक्स और मिसलेनियस के बादशाह आदमी, और मैं doctor Abhishek Ajay Singh history, geography, ecology, art and culture, environment इस सेक्शन के लिए। ठीक, तो पूरी की पूरी टीम हमारी आप जानते हैं, बेस्ट टीम इंडिया की। फटाफट फटाफट कमेंट करेगा, जल्दी जल्दी कमेंट करें, जल्दी जल्दी कमेंट करें कौन कौन लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। अगर अभी तक आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए गाइस, ऐप डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको तमाम सारी चीजों के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो ये बेहद जरूरी है कि आप जो है इसको जरूर डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि डेमो क्लासेस के बाद, डेमो क्लासेस तो आप लोगों को प्रोवाइड हो रही हैं, बट उसके बाद सारी क्लासेस आपको ऐप पर लेनी है। तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए और यहां पर कोर्स में एडमिशन जो है लेना शुरू कर दीजिएगा। एक खास जानकारी आप लोगों के लिए जो upsc की तैयारी कर रहे हैं, UPPSC, MPPSC, BPSC, JPSC या आरएएस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट स्पेसिफिक या जो है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए घटना चक्र की एक स्पेसिफिक सीरीज शुरू की जा रही है। घटना चक्र में प्रीवियस ईयर के टॉपिक वाइज क्वेश्चन सभी मौजूद हैं। तमाम सारी किताबों का अध्ययन किया गया मार्केट के और ये पाया गया कि प्रीवियस ईयर के सभी एग्जामिनेशन के सभी प्रश्नों का संकलन किया गया। इन सभी एग्जामिनेशन के सभी प्रश्नों का संकलन टॉपिक वाइज किया गया है घटना चक्र में और इस वजह से घटना चक्र का कंप्लीट एनालिसिस बिल्कुल अलग तरीके से आप लोगों के सामने लगातार किया जाएगा। और ये जो है स्टार्ट हो जाएगा 12 बजे दोपहर का टाइम है, ये टाइमिंग नोट डाउन कर लीजिएगा। सो फटाफट फटाफट कमेंट करें, लाइक और शेयर यूट्यूब पर इसको जल्दी जल्दी लाइक और शेयर भी करना शुरू कर दीजिए। और जो लोग जो है अभी तक कोर्स में एडमिशन नहीं लिए हैं वह कोर्स में एडमिशन जरूर ले लें। साथ ही डेढ़ बजे का टाइमिंग याद रखे रहिएगा। साइंस के घटना चक्र को ध्यान में रखते हुए आपको यूट्यूब पर सेशन कराए जाएंगे। साइंस का सेशन डॉक्टर जुबैर एहसानी सर आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे। बड़े नाम साइंस के, आप लोगों ने इनके सेशन देखे होंगे, तमाम सारी चीजें। ठीक जी हाँ, बिल्कुल सब कुछ मैं कराऊंगा प्रतीक सिन्हा जी, सब कुछ मैं कराऊंगा, सो टेंशन नहीं लीजिएगा। और यूपीपीसीएस में कुंवर सचिन सिंह जी के जो है एसडीएम बनने के लिए ढेर सारी बधाइयां। बड़े ही जज्बाती और बेहद शानदार तरीके से पढ़ने वाले सचिन जी एसडीएम पद प्राप्त किए, तो इनके लिए भाई बधाइयां ढेर सारी। और जो है इसमें बड़ा जो है संघर्ष आप लोगों का रहता है, सफलता के पीछे मेनली आप लोगों का हाथ रहता है। हम लोग केवल एक रास्ता बताते हैं, मेन मेहनत आपको करनी होती है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि मुख्य मेहनत आपको करनी होती है और आप इस सफलता के पूरी तरीके से जिम्मेदार हैं और सारी चीजों के लिए आप ही पूरी तरीके से सक्षम भी हैं। ठीक है, तो एक खास बात कि अपनी सफलता का श्रेय किसी और को न देकर के हमेशा पेरेंट्स को देना चाहिए। पेरेंट्स और इसके अलावा जो आपको मेंटोर है उसको, जैसे सचिन जी जो है ये बेहद जो है सिस्टमैटिक वे में पढ़ना शुरू किया, जैसा बताया गया इनको कि सिस्टमैटिक वे में इन्होंने जो है पढ़ना शुरू किया। जब इनको हमने बताया कि ऐसे ऐसे पढ़ाई करो तो ये पढ़ना शुरू किए उस तरीके से। बेसिक से लेकर के जब आप टॉप लेवल तक एक एक चीज को लेकर के चलते हैं ना, तो हर चीज आपके लिए बेहद आसान होती है। तो बहुत डीप में आपको कराने वाला हूं मैं। अगर अभी तक आप लोगों ने जो है कोर्स में एडमिशन नहीं लिया है तो कोर्स में एडमिशन ले लीजिए गाइज। आप लोगों के लिए जो है अभी कुछ लोगों का कहना था कि सर छूट थोड़े दिन और चला दी जाए, तो लास्ट में आपको जो है छूटें दी जाएंगी। तो ये चीज़ें भी ध्यान में रखे रहिएगा कि ये जो है चीज़ें एडमिशन जल्दी से जल्दी ले लीजिए आप लोग। आप लोग कॉल करेंगे तो कोर्स का प्राइस वगैरह सब कुछ आपको बता दिया जाएगा। सो फटाफट फटाफट एडमिशन लेना शुरू कर दीजिए गाइज। आप लोग कोर्स में एडमिशन लेना शुरू कीजिए। बात करते हैं इतिहास की। history टर्म अपने आप में बहुत ब्रॉड है, ठीक, ये चीज ध्यान में रख रही है, टर्म बहुत ब्रॉड टर्म है और इससे बहुत सारी चीजें आपके दिमाग में तुरंत आनी चाहिए। चलिए एक प्रश्न का जवाब दीजिए, who is known as father of history? इतिहास का पिता किसे कहते हैं? कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए गाइस। नहीं, बिल्कुल नहीं शिवम जी, शिवम तोमर जी, मॉर्निंग में नहीं अरेंज किया जा सकता है क्योंकि अलग-अलग चीजें हैं, सभी कुछ देखना पड़ता है। यहां पर अगर हम बात करें history की, इति मतलब होता है जो पास्ट टाइम का है, और इति मतलब ऐसा ही, और हास मतलब जो बीत गया। इति मतलब ऐसा ही, हास मतलब जो बीते हुए समय में हुआ, इसी को हम कहते हैं ऐसा ही बीते हुए समय में हुआ होगा कमोबेश। ये जो है हम इतिहास में अनुमान लगाते हैं, दबी हुई परतों को वैश्विक स्तर पर हम क्या करते हैं, इसको उधेड़ते हैं और नए तथ्य प्रकाश में आते चले जाते हैं और उनसे हमारी इतिहास की जानकारी वह बढ़ती चली जाती है। ठीक है, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। फटाफट फटाफट कमेंट करें गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करें, कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट आपके कमेंट आने चाहिए। Who is known as father of history? इतिहास का पिता किसे कहते हैं? बिल्कुल सही, Herodotus is known as father of history. इतिहास का पिता किसे कहते हैं? हेरोडोटस को कहते हैं। एक पॉइंट दिमाग में रख लीजिएगा आप लोग, यहां से एक क्वेश्चन और बनता है। भाई आप लोगों के दिमाग में यह बनता होगा ना कि इतिहास आज के साइंटिफिक एज में हम क्यों पढ़ते हैं, why we studied history in the age of science. इस वैज्ञानिक युग में हम इतिहास को क्यों पढ़ रहे हैं? साइंस की क्या डेफिनेशन है? Systematic, organised and consolidated knowledge, क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित, सुसंगठित ज्ञान को हम विज्ञान कहते हैं। history क्या है? सिंपल सी चीज समझिए कि systematic, organised and consolidated knowledge, क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित, सुसंगठित ज्ञान, यही विज्ञान है। और इतिहास में भी हम क्रमबद्धता की बात करते हैं, हम सुसंगठित रूप में एक एक पॉइंट स्टेप बाय स्टेप ध्यान में रखते हैं, ठीक, और सुव्यवस्थित रूप में रखते हैं। इसलिए साइंस के एज में इसका महत्व है। एक दूसरे तरीके से समझिए, जो कुछ भी हम देखते हैं वह इतिहास है। जो कुछ भी हम देखते हैं, आप मुझे देख रहे हैं, इतिहास में देख रहे हैं, कभी आप प्रेजेंट में देख ही नहीं सकते किसी भी चीज को। समझिए कैसे नहीं देख सकते किसी भी चीज को, आप प्रेजेंट में क्यों नहीं देख सकते? किसी भी चीज को आप देखते हैं, कैसे देखते हैं? थ्रू लाइट देखते हैं, प्रकाश के माध्यम से देखते हैं।
किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए आपको किस चीज की जरूरत होती है? लाइट की जरूरत होती है, प्रकाश की जरूरत होती है, ठीक है। लाइट को किसी भी ऑब्जेक्ट से टकरा करके हम तक पहुंचने में कुछ माइक्रोसेकेंड या कुछ पिकोसेकेंड लगते हैं। यानी हम जो है कुछ माइक्रोसेकेंड या कुछ पिकोसेकेंड पहले की स्थिति देखते हैं। किसी भी जगह पर हम क्या करते हैं, किसी भी चीज की हम माइक्रोसेकेंड या पिकोसेकेंड पहले की ही स्थिति देखेंगे। यानी किसी भी वस्तु को हम देखते हैं तो history में देखते हैं, इतिहास में देखते हैं। जैसे अगर हम फॉर एग्जांपल एक ब्रॉडर टर्म में लें तो पृथ्वी पर जीवन का सोर्स क्या है? सनलाइट है। सूर्य के प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में एवरेज टाइम जो लगता है 8 मिनट 16.6 सेकेंड लगता है, 8 मिनट 16.6 सेकेंड लगता है एवरेज टाइम, औसत समय, ये पूरे साल का जो एवरेज निकाला जाता है वो। तो हम जो है सूर्य की 8 मिनट 16.6 सेकंड पहले की स्थिति देख रहे हैं, सूर्य को हम इतिहास में देख रहे हैं। ये साइंस के एज में इतिहास के महत्व को अपने आप में स्थापित करता है। इतिहास को देखने का नजरिया आपका इस तरीके से होना चाहिए, आपको इंटरेस्ट जग जाएगा, सारी चीजें समझ में आने लगेंगी कि साइंस कैसे इससे रिलेट करता है। आप कुछ भी जानते हैं, सब कुछ history है, उससे इतर कुछ भी नहीं। वर्तमान में हम कहते हैं हाइपोथेटिकल अवधारणा होती है, यह जो है वर्तमान में हम कभी होते ही नहीं है, ठीक है। या तो हम जो है फ्यूचर में हों, सोचते हैं फ्यूचर में और रहते हैं किसी चीज को, हम जो है खुद रहते हैं वर्तमान में, ऑब्जर्व करते हैं history में। तो ऑब्जर्वेशन वो history में होता है, रहते हम वर्तमान में हैं और सोचते हम फ्यूचरिस्टिक अप्रोच के साथ। तो ये पॉइंट आप दिमाग में रखे रहेंगे इस इतिहास को पढ़ने के पहले। समझिए, इस चैप्टर को हमने प्री history नाम न दे करके, प्रागैतिहास नाम न दे करके Stone Age नाम दिया। क्यों? क्योंकि पत्थर की जितनी भी कलाकारियां हैं, जितनी भी चीजें हैं, सब यहां पर आपको पढ़नी है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। समझ में आया कि नहीं आया? History, why we read history, why we studied history in this scientific era, हम इस वैज्ञानिक युग में इतिहास क्यों पढ़ते हैं, यह बात समझ में आई कि नहीं आई? कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट कमेंट करें गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करें, कमेंट फास्ट गाइस, फटाफट फटाफट आपके कमेंट आने चाहिए, जल्दी जल्दी कमेंट करें।
समझ में आया कि नहीं आया? आते हैं, बात करते हैं टाइम पीरियड के कॉन्सेप्ट को, समय के काल के विषय के बारे में सबसे पहले पढ़ लेते हैं, क्योंकि यह एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो पूरे इतिहास के दौरान आपको प्रयोग में लेकर के आना है। ठीक है, तो पूरे के पूरे history के दौरान जो कॉन्सेप्ट आपको दिमाग में लेकर के आना है और पढ़ना है वह है टाइम पीरियड का कॉन्सेप्ट। इसको दिमाग में रखे रहिएगा। सबसे पहला चीज की पहले जो है बीसी और एडी का कॉन्सेप्ट आया। बीसी एडी के कॉन्सेप्ट की अगर हम बात करें, इससे पहले तमाम सारे कैलेंडर लाए गए, बट जो history को पढ़ने के लिए कैलेंडर लाया गया वह था बीसी एडी का concept, and it was developed by a monk around 532 AD। इस कॉन्सेप्ट को किसने डेवलप किया हुआ था? एक भिक्षुक ने डेवलप किया। कब डेवलप किया हुआ था? अराउंड 532 एडी में, 532 ईस्वी में डेवलप किया हुआ था बीसी एडी के कॉन्सेप्ट को। यहां बीसी का मतलब है बिफोर क्राइस्ट, यानी ईसा मसीह के जन्म के पहले की घटनाएं, और एडी का मतलब है एनो डोमिनी, यानी उनके डोमेन यानी नामकरण के बाद की घटनाएं, that is known as AD. तो ये बीसी और एडी का कॉन्सेप्ट नाम समझ में आए कि नहीं, इन नामों के मतलब क्लियर हुए कि नहीं? कमेंट फास्ट, ये बीसी एडी नाम के मतलब क्लियर हुए कि नहीं? जल्दी जल्दी कमेंट करते रहिएगा गाइस, कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट कमेंट करते रहिए। आप लोग लाइक और शेयर भी करते रहिएगा सेशन को, जो लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं लाइक और शेयर भी करते रहिएगा सेशन को। फटाफट फटाफट कमेंट करिए, लाइक और शेयर भी करते रहिए सेशन को। फटाफट फटाफट। ये जो है आशीष तिवारी जी, अगर अभी आप कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं तो आप यूट्यूब पर देख सकते हैं क्लास को। यूट्यूब पर भी ये क्लास चल रही है तो आप यूट्यूब पर भी क्लास को देख सकते हैं, ऐप पर भी देख सकते हैं, दोनों तरफ, ठीक है। दोनों को दिमाग में रखते हुए आप क्लास को कर सकते हैं। यहां इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। एक्चुअल में क्या हुआ कि यहां पर बीसी और एडी का जब कॉन्सेप्ट आया तो उसमें एक खास बात आई। वो खास बात क्या थी वो समझिए। वो ये था कि भाई ईसा के जन्म के समय को हम क्या कहेंगे? भाई ईसा के जन्म के पहले के समय को हम कहेंगे बीसी, बिफोर क्राइस्ट। ईसा के जन्म के बाद के समय को हम कह रहे हैं एनो डोमिनी। तो हम उसके जन्म के समय को हम क्या कहेंगे? तो जन्म के समय को लेकर के एक कंफ्यूजन क्रिएट होने लगा जब हम 1950 के बाद रेडियो कार्बन डेटिंग से चीजों को करना शुरू किए, तो एक बड़ा सवाल इस कॉन्सेप्ट के ऊपर हमने उठाना शुरू किया कि भाई जन्म के समय को क्या कहेंगे। ये बीसी और एडी के कॉन्सेप्ट को आजकल बदल दिया गया, नए टर्म यूज किए जाते हैं, बीसीई और एडी की जगह पर सी टर्म यूज किया जाता है। यहां पर बीसीई का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, और सी का मतलब होता है कॉमन एरा। समझिए ये चेंजिंग क्यों की गई। चेंजिंग इसलिए की गई कि जो उनके जन्म के समय को लेकर के कंफ्यूजन था वह समाप्त हो गया और जस्ट 1 बीसी के तुरंत बाद 1 सी आ गया, 1 बीसी के तुरंत बाद 1 सी आ गया और फिर जो गैपिंग का कॉन्सेप्ट था वह खत्म हो गया। इसलिए ठीक, तो यह चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि बेहद जरूरी है यह बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि क्यों बीसी और एडी के लिए नए टर्म बीसीई और सी लाए गए। Why these term are in use nowadays, आजकल इन्हें हम क्यों जो है सबसे पहले प्रयोग में लाते हैं। क्लियर? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। एक और टर्म है रेडियो कार्बन डेटिंग को लेकर के, बिफोर प्रेजेंट। एक जो है और टर्म आपको याद रखना, जैसे मान लीजिए कि अगर आपको कहा जाए कि कोई घटना आज से 4000 वर्ष पूर्व हुई या 5000 वर्ष पूर्व हुई, तो समझिए इसको, 5000 वर्ष पूर्व हम कहां हैं, 2020 में हैं, 5000 वर्ष पूर्व आज से, तो 2000 इधर प्लस 3000 और 3000 हम कहां गए, बीसी में, यानी 3000 बीसी। आज से 5000 साल पहले का क्या मतलब हुआ, हम बात कर रहे हैं 3000 बीसी की बात कर रहे हैं। बीसीएडी का कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? बीसीई और सी और बीसी और एडी का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं? तो अगर कहीं पर बीसी लिखा हुआ आ रहा है तो उसको आप लोग समझ लीजिएगा कि वो बीसीई हो गया है अब, और कहीं पर अगर आपको एडी लिखा हुआ मिले तो उसके लिए नए टर्म क्या आ गए हैं, सी आ गए। क्लियर है? कमेंट फास्ट गाइस, फटाफट फटाफट कमेंट करें। अगला जो टर्म आपको ध्यान में रखना है वह है बिफोर प्रेजेंट, बीपी। एक्चुअल में रेडियो कार्बन डेटिंग से तमाम सारी चीजों के आयु की गणना की जाती है, जो फॉसिल्स मिलते हैं, जो जीवाश्म मिलते हैं, ठीक, जो जीवाश्म मिलते हैं उनसे जो है हम ये कैलकुलेशन करते हैं, उनके आयु की गणना करते हैं। समझिए ये रेडियो कार्बन डेटिंग होता क्या चीज है, ये रेडियो कार्बन डेटिंग होता क्या चीज है वो समझिए। सोलर रेडिएशन, जब भी सौर विकिरण आती है, solar radiation generates radio carbon. Carbon के कई समस्थानिक होते हैं, कार्बन 14 एक इसका आइसोटोप्स है, समस्थानिक है। Carbon 14 is isotopes of carbon, या जो है कार्बन का एक समस्थानिक है।
ठीक है, जल्दी जल्दी कमेंट करिएगा गाइज। और जो लोग अभी तक कोर्स में एडमिशन नहीं लिए हैं वो कोर्स में एडमिशन ले लीजिए गाइज। बेहद डीप में मैं पढ़ाने वाला हूं हर एक पॉइंट को और डिटेल में जाऊंगा। यहां पर टाइम लिमिट नहीं है। टॉपिक, जैसा मैं बार बार कहता हूं, टॉपिक को पूरी तरीके से कवर किया जाएगा, टाइम को ध्यान में नहीं रखा जाएगा। तो जनरली मेरी क्लास दो घंटे की होती है, बट यहां पर जो है आपको दो घंटे से एबव भी जा सकती है आपकी क्लास। तो जब तक आपका टॉपिक नहीं कवर होगा तब तक पूरी तरीके से ये क्लास चलती रहेगी। क्लियर है? तो जनरली आप लोगों को टू आवर्स का टाइम दिया गया है मेरी हर एक क्लास के लिए, बट वो टाइम ज्यादा भी हो सकता है। सो मेंटली प्रिपेयर रहिएगा इन सब चीजों के लिए, क्योंकि मैं कोई पॉइंट छोड़ने वाला नहीं हूं, ताकि आपका सिलेक्शन जरूर हो। ठीक है, यहां पर एक बात दिमाग में रखे रहिएगा कि सोलर रेडिएशन से जो रेडियो कार्बन 14 आता है उसको सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म, जितने भी जीवित जीवधारी हैं, सभी क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते रहते हैं, अवशोषित करते रहते हैं, सभी अवशोषित करते रहते हैं। And when they died off, जब ये मर जाते हैं तो इनका एक्युमुलेशन स्टॉप हो जाता है, क्योंकि इनके सेल की एक्टिविटी स्टॉप हो जाती है। ठीक, इनकी एक्टिविटी स्टॉप हो जाती है तो एक्युमुलेशन स्टॉप हो जाता है, सेल की एक्टिविटी स्टॉप हो गई और फिर ये डिसइंटीग्रेट करना शुरू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ये रेडियो कार्बन है, रेडियो एक्टिविटी शो कर रहा है। रेडियो एक्टिविटी की का मतलब समझिए, ठीक है, रेडियो एक्टिविटी का मतलब समझ लीजिए। यहां पर एक खास चीज, that concept was given by Henri Becquerel. इस कॉन्सेप्ट को दिया हुआ था हेनरी बेकुरल ने। हेनरी बेकुरल ने बताया कि देयर आर सम एलिमेंट्स, बहुत सारे ऐसे तत्व भी हैं which regularly emit alpha beta gamma radiations, जो अल्फा बीटा गामा किरणों का उत्सर्जन करते रहते हैं, and they disintegrate for a particular time period in their half to the original one. अपने वास्तविक मात्रा का वह एक निश्चित समय के बाद आधा रह जाते हैं, and that is known as half life of that particular radioactive material. उस रेडियो सक्रिय पदार्थ का उसे हम अर्ध आयु काल कहते हैं। और कार्बन 14 का रेडियो जो कार्बन 14 है इसका हाफ लाइफ पीरियड कितना है? 5730 प्लस माइनस 40। प्लस माइनस 40 का मतलब समझिए, इसके कैलकुलेशन में कितने ईयर का एरर हो सकता है, प्लस माइनस 40 यानी 80 ईयर का एरर हो सकता है, 80 साल का इसमें एरर हो सकता है।
क्लियर? तो इसमें 80 साल का जो है अंतर देखने को मिल सकता है। प्लस माइनस फोर्टी का मतलब हो गया कि इसमें 80 साल का अंतर हो सकता है। इसके लिए अगर कोई भी चीज पर जिस पर भी यूनिट लिखी हुई है बीपी, जैसे मान लीजिए किसी भी जगह पर आपको बीपी लिखा हुआ मिल गया, तो यहां पर रेडियो कार्बन डेटिंग की जो है उसकी एज लिखी हुई है, और यहां पर रेडियो कार्बन डेटिंग की जो एज मानी जाती है, यहां पर प्रेजेंट का मतलब है 1950। बीपी का मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट और प्रेजेंट का मतलब है 1950। यानी किसी भी जो पदार्थ हैं, जो फॉसिल्स हैं, उनकी जो आयु निकाली जाती है रेडियो कार्बन डेटिंग से बीपी में, तो वह किस ईयर के सापेक्ष निकाली जाती है? वह 1950 के सापेक्ष निकाली जाती है। तो ये पहला पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। दूसरे पॉइंट पर एक क्वेश्चन आप लोगों से सीएससी में ये पूछा हुआ प्रश्न है कि इस मेथड से, कार्बन 14 मेथड से हम कितने वर्ष पुराने फासिल को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अप टू 70,000 ईयर ओल्ड जो फासिल हैं उनको हम रेडियो कार्बन डेटिंग के माध्यम से कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली, अप टू 70,000 ईयर। 70,000 वर्ष पुराने जो फासिल हैं, जीवाश्म हैं, उनका अध्ययन हम इस पद्धति के माध्यम से कर सकते हैं। आते हैं स्टडी ऑफ ह्यूमन पास्ट की जब हम बात करते हैं, मानव के इतिहास की बात अगर हम करें तो मानव का इतिहास यह तीन चंक में बांटा गया है, तीन मेजर चंक में बांटा गया है। इन तीन मेजर चंक की अगर हम बात करें तो वह है प्री history यानी प्रागैतिहास, प्री history यानी प्रागैतिहास, प्रोटो history यानी आद्य इतिहास, और रिटन history यानी लिखित इतिहास। अब इनके मतलब समझिएगा आगे। बट रिटन history की अगर हम बात करें, इसको भी तीन पार्ट में बांटा गया है, एंशिएंट यानी प्राचीन, मेडाइवल यानी मध्यकालीन, और मॉडर्न यानी आधुनिक। इतने पार्ट में इसको बांटा गया है। ये नाम समझ में आए कि नहीं आए? बिल्कुल स्मिता जी, कोशिश यही रहेगी कि इलेबोरेट मैं ढंग से करूं ताकि आपको मेंस में बहुत हेल्प मिले, बहुत ज्यादा हेल्प मिले मेंस में पूरी तरीके से। लेकिन ये क्लास पूरी प्री बेस है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखे रहिएगा कि मेंस में यहां पर हेल्प तो मिलेगी, लेकिन ये प्री बेसिस पर क्लास है। मेंस में क्वेश्चन आंसर लिखाए जाते हैं और वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वहां पर डिस्कस किए जाते हैं। कॉन्सेप्चुअल बहुत ज्यादा होता है, यहां पर कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपको फैक्ट भी बताए जाएंगे। ये नाम क्लियर हुए कि नहीं? कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट करें, लाइक और शेयर जरूर करते रहें सेशन को। ये नाम क्लियर हुए कि नहीं? कमेंट फास्ट गाइस, फटाफट फटाफट कमेंट करें, ये नाम क्लियर हुए कि नहीं। आते हैं, बात करते हैं प्री history. प्री history प्रागैतिहास का मतलब होता है बिफोर इन्वेंशन ऑफ राइटिंग, लेखन कला की जानकारी से पहले का समय, that is known as pre history, इसे हम प्रागैतिहास कहते हैं। प्रोटो history, प्रोटो history का मतलब है हमें लिटरेचर तो मिलता है, रिटन पार्ट तो मिलता है, but it could not decipher till today, यह आज तक पढ़ा नहीं गया है। ऐसे स्क्रिप्ट हमको मिलते हैं जो लिखे तो गए, लेकिन क्या लिखा हुआ है यह आज तक हमको पता नहीं है। ठीक है, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा, that is known as proto history, where written material are available but could not decipher till today, जिसमें लिखित इतिहास मौजूद है लेकिन उसे आज तक पढ़ा नहीं गया है। एंड history का मतलब हो गया कि इन्वेंशन ऑफ राइटिंग हो चुकी है and that is deciphered history, ये जो है पढ़ी गई history है, तो लिखित इतिहास को पढ़ा भी गया है, ये चीज है। आते हैं, सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन के इवोल्यूशन की। हम किसका बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे स्टडी ऑफ ह्यूमन पास्ट की। तो यहां पर सबसे पहला टर्म क्या आया? ह्यूमन, मानव। मानव के उत्पत्ति के बारे में सबसे पहले आपको जानना है। देखिए, जब भी हम बात करते हैं मानव की तो हम होमिनिड की बात करते हैं, नर वानरों की बात करते हैं। होमिनिड का मतलब होता है नर वानर, यानी ऐसे हमारे पूर्वज जो बंदरों के सदृश रहे, होमिनिड कहा गया, नर वानर कहा। जो सबसे पहला मानव जिसके अवशेष मिलते हैं, यानी अगर हम देखें जो हमारे विकास का क्रम रहा उसमें सबसे पहले आए मोल, छछूंदर आए, मोल के बाद स्रूज आया, स्रूज के बाद आगे की तरफ हम बढ़ते हुए लीमर्स की तरफ बढ़े, लीमर्स के बाद टॉर्सियर्स आए, टॉर्सियर्स से हम मंकी की तरफ बढ़े, मंकी से हम आगे बढ़े तो ओरांग उटान, ओरांगुटान, ओरांगुटान के बाद गोरिल्ला, फिर गिब्बन, फिर आपका चिंपैंजी। चिंपैंजी से आगे की तरफ जब हम बढ़े तो होमिनिड आए, नर वानर आए। और पहला hominid, the first hominid is known as Ramapithecus. The first hominid is known as Ramapithecus. It was obtained by Lewis in 1930. Its fossil was obtained by Lewis in 1930 at the Shivalik range. Shivalik पर्वत श्रेणियों में इसको खोजा गया। फर्स्ट होमिनिड है। यहां पर आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, ये स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। एक खास बात समझिए, पीडीएफ पीपीटी जो मेरा पढ़ाने का तरीका है, पीडीएफ और पीपीटी हमेशा आपको अलग मिलेगी, कभी सेम नहीं मिलेगी। तो स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहिएगा गाइज। आप लोग हर एक स्लाइड का स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, ये जो है आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि हम जो है जिस तरीके से पढ़ाते हैं वह पूरा का पूरा पीडीएफ और पीपीटी बिल्कुल अलग है। शिवम जी अगर नेटवर्क प्रॉब्लम कर रहा है तो प्लीज आप जो है आज के लिए आप यूट्यूब पर स्विच कर लीजिए, जितने लोग हैं ऐप पर, अगर ऐप प्रॉब्लम कर रहा है तो। आप में से अगर किसी को भी ऐप प्रॉब्लम कर रहा है तो प्लीज आप लोग यूट्यूब पर भी क्लास चल रही है आज जो है यूट्यूब पर भी आप स्विच हो सकते हैं, तो वहां पर आप स्विच हो जाइए, आपको प्रॉब्लम वहां पर नहीं होगी, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी यूट्यूब पर जो है आ जाइए ऑनलाइन वेंचर के, वहां पर भी क्लासेस चल रही हैं। तो अगर आप में से किसी को ऐप में प्रॉब्लम आ रही है तो ये काम वो कर सकता है। लाइक और शेयर जरूर करते रहें, आप लोग सेशन को लाइक और शेयर करते रहें। इसके बाद अगर हम बात करें तो कौन से एरा से ये बिलोंग करता है, सिनोजोइक एरा से, और पैलियोसीन इपोक का ये फॉसिल था। ये फॉसिल किसका था, पैलियोसीन इपोक का था। इसके बाद जो अगला होमिनिड आया, ये पूरा का पूरा हायरार्की रामापिथेकस तक समझ में आया कि नहीं आया? Comment fast. ये रामापिथेकस तक पूरा का पूरा हायरार्की समझ में आया कि नहीं? छछूदर, छछूदर के बाद नेवला, फिर लीमर, फिर टार्सियर्स, फिर बंदर, ओरांगुटान, गोरिल्ला, गिब्बन, चिंपैंजी और तब रामापिथेकस आया। यहां तक की कहानी समझ में आई कि नहीं आई? कमेंट फास्ट गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करें, कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट करें, कमेंट फास्ट। यहां पर फटाफट फटाफट कमेंट करें गाइस।
चलिए आगे बात करते हैं द फर्स्ट मैन, पहला मानव हु हैव इरेक्ट पोस्चर, जो सीधा खड़ा हुआ। The first man who have erect posture, पहला मानव जो सीधा खड़ा हुआ, नोन एज ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकैनस। इसका पूरा नाम क्या है? ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकैनस। यानी ये कौन से महाद्वीप में उभर करके आया? अफ्रीका महाद्वीप में उभर करके आया, इसीलिए इसको हम कहते हैं अफ्रीकन मैन। इसे हम क्या कहते हैं? अफ्रीकी मानव कहते हैं। It is known as African man, इसे अफ्रीकी मानव कहते हैं। ठीक, यह कब आया? सिनोजोइक एरा में, पैलियोसीन में। और इसको खोजा किसने? 1924 में इसके फासिल खोजे गए रेमंड डॉट द्वारा अफ्रीका में। और इसकी क्रैनियल कैपेसिटी कितनी थी? 500 सीसी का इंजन लगा हुआ था, क्यूबिक सेंटीमीटर। क्रैनियल कैपेसिटी यानी मस्तिष्क की क्षमता, क्रैनियल कैपेसिटी इसकी कितनी है? 500 सीसी की है, 500 सीसी का इंजन लगा हुआ था। इसके बाद मानव सीधे खड़े होने के बाद क्या किया? हैबिटेट बनाना शुरू किया, निवास स्थान बनाना शुरू किया, रहना शुरू किया। पहला मानव जो निवास स्थान बनाया उसे नाम दिया गया, हैबिटेट बनाया, इसलिए इसको नाम दिया गया होमो हैबिलस। इसे नाम दिया गया होमो हैबिलस। यह हैंडीमैन था, यह हाथों से बेहतर ढंग से काम करने में सक्षम था। यह भी सिनोजोइक एरा में प्लास्टोसीन काल में आया और इसकी खोज 1960 में इसके फासिल की खोज किया लिकी ने, कहां पर? अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। और इसमें 680 सीसी का इंजन लगा हुआ था, यानी इसकी क्रैनियल कैपेसिटी क्या थी? 680 सीसी थी। इसके बाद होमो क्रैक्टस पिथेकैंथ्रोपस आया। होमो पिथेकैंथ्रोपस जिसे जावा मानव कहा गया, इसकी क्रैनियल कैपेसिटी 900 सीसी अचानक से बहुत ज्यादा हो गई, 900 सीसी थी। और इसकी खोज 1890 में, इसके फासिल की खोज डुबोस ने की थी। डुबोस ने जावा मैन की खोज की थी। होमो क्रैक्टस कहा जाता है इसको, या होमो पिथेकैंथ्रोपस कहा जाता है। नाम वगैरह थोड़े से टफ हैं, दो चार बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। अब जो है आपके जो है एक खास बात दिमाग में रखे रहिएगा, यहां पर जो जावा मानव है, these are the first men who constructed the tools, who started flaking, जिसने फ्लेकिंग शुरू कर दिया, पत्थर को तराशना शुरू कर दिया।
यहां तक की कहानी क्या है, यह हैबिटेट में रह रहे हैं लेकिन ये जो है पत्थरों को उठा के मार रहे हैं। अभी बताते हैं प्रोटो history में आते हैं, बट पहले ह्यूमन की ओरिजिन समझ लीजिए, फिर प्री history की तरफ हम बढ़ेंगे। इसके बाद अगला मानव Homo erectus Sinanthropus, it is also known as Beijing man और पिकिंग मैन। इसे बीजिंग मानव या पिकिंग मानव कहा गया। ही डिस्कवर्ड फायर, इसने आग की खोज किया। होमो इरेक्टस साइनेंथ्रोपस, इसका साइंटिफिक नेम है होमो इरेक्टस साइनेंथ्रोपस। सीधा खड़ा हुआ और इसने आग की खोज किया। सेम एरा इसके फॉसिल की खोज किया था 1924 में डेविडसन ने, और इसकी क्रैनियल कैपेसिटी थी 1075 सीसी, 1075 सीसी। इसके बाद होमो सैपियंस निएंडरथैलिस, होमो सैपियंस निएंडरथैलिस आया, जिसे निएंडरथैल मानव कहा गया। इसके फॉसिल की खोज फ्लूल्ट महोदय ने 1856 में किया था, 1856 में फ्लूल्ट महोदय ने किया था, और इसकी क्रैनियल कैपेसिटी 1350 से लेकर के 1500 तक थी। और इसने एक नया हथियार बनाया, first missile. It he discovered first missile, पहला मिसाइल मानव द्वारा बनाया गया, दैट इज जैवलिन, भाला। ठीक, तो भाला किसने बनाया? वह निएंडरथल मानव ने बनाया। हु कंस्ट्रक्टेड जैवलिन, भाला किसने बनाया? तो होमो सैपियंस निएंडरथैलिस ने बनाया, निएंडरथल मानव ने। और ये जो है निएंडरथल यूरोप की जो वैली है वहां से फ्लोल्ट महोदय ने, फुलर्ट महोदय ने इसका जो है अवशेष खोजा। 1350 से 1500 सीसी का इसका क्रैनियल कैपेसिटी। इसके बाद होमो सैपियंस आया, which is also known as Cro-Magnon man, जिसे क्रोमैग्नान मानव कहा गया होलोसीन एज में, और इसको, इसके फासिल को मैकग्रेगर महोदय ने 1868 में खोजा। ठीक, इसकी क्रैनियल कैपेसिटी बहुत ज्यादा थी, इसका हार्डवेयर बहुत बड़ा था, 1600 से 1700 सीसी का इसमें इंजन लगा हुआ था, लेकिन उतना सॉफ्टवेयर अपलोड नहीं कर पाया, ये सभी डिसअपियर हो गए और एक नया मानव आया, the modern man Homo sapiens sapiens, 1450 से लेकर के 1470 सीसी का इंजन। तो ये जो है क्रैनियल कैपेसिटी और चीजों के बारे में यहां तक की कहानी क्लियर है कि नहीं? Comment fast.
ठीक है, समझ में आया कि नहीं? ये पूरी तरीके से क्लियर हुआ कि नहीं? क्रैनियल कैपेसिटी किसने, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा। यहां लिखा हुआ है इसके scientific name, common name, era, epoch, who discover that, कौन से प्लेस से है और इनकी क्रैनियल कैपेसिटी क्या है, ये सारी बातें यहां पर आपको लिखी हुई हैं। ह्यूमन का इवोल्यूशन क्लियर हुआ कि नहीं? वाइस मैन, बुद्धिमान मानव आया जो तमाम सारी चीजों की डिस्कवरी किया। अब आते हैं ह्यूमन के ओरिजिन पर, कैसे इसका एक्सपेंशन हुआ है, कौन से कॉन्टिनेंट पर यह सबसे पहले आया और कौन से कॉन्टिनेंट पर सबसे बाद में आया। यह पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। हाउ द ह्यूमन माइग्रेट, मानव कैसे जो है अफ्रीका में ओरिजिन हुआ, कहां पर ओरिजिनेट हुआ है? Near to the Victoria lake, Victoria झील के पास में, यानी कौन सा एरिया है? Central Africa. कहां ओरिजिनेट हुआ है? सेंट्रल अफ्रीका में। It originate in Central Africa, मध्य अफ्रीका में इसका ओरिजिन हुआ है। जी हां, पूछिए शिवम जी, कोई भी डाउट हो तो यहां पर पूछ लीजिएगा आप, क्योंकि ह्यूमन के माइग्रेशन पर आ गए हैं, ह्यूमन यहां पर खत्म होगा। यहां पर क्या था कि जो रामापिथेकस थे वह यहां पर थे, घासें हैं। ये कौन सा एरिया है? सवाना ग्रासलैंड का एरिया। सेंट्रल अफ्रीका में क्या है? सवाना के घास के मैदान है, सवाना ग्रासलैंड है और यहां पर बड़ी बड़ी घासें हैं। इन बड़ी बड़ी घासों में क्या किया उसने? पत्थर उठा करके उचक करके देखना शुरू किया, पेड़ों से उतर करके आया और उचक करके देखना शुरू किया। धीरे धीरे यह सीधा खड़ा हो गया होमो इरेक्टस। धीरे धीरे यह सीधा खड़ा हो गया, होमो इरेक्टस बन करके आया। यहां पर प्राचीन मानव, जिसे हमने एडम्स एंड ईव, कहीं पर मनु शतरूपा, अलग अलग नाम दिए हुए हैं अलग अलग जगहों पर। तो ये जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि ये जो है उभर करके आ गया। यहां पर, यहां से मानव फिर कहां आया? एशिया कॉन्टिनेंट में, इधर से इधर की तरफ गया निएंडरथैलिस, इधर की तरफ आया जो है आगे बढ़ता हुआ यहां समुद्री रास्ते से क्रोमैग्नान, इधर की तरफ आया होमोस बीजिंग पहुंचा तो पेकाइनेंसिस आगे की तरफ बढ़ता चला गया, यहां से आगे बढ़ा और इस पार्ट से होते हुए ये नॉर्थ अमेरिका और सबसे लास्ट में मानव कहां पहुंचा है? साउथ अमेरिका में पहुंचा है। तो ओरिजिन कहां से मानी जाती है? अफ्रीका से। अफ्रीका के कौन से पार्ट से? सेंट्रल अफ्रीका से, मध्य अफ्रीका से। दूसरी चीज ध्यान में रखे रहिएगा, सबसे लास्ट में कौन से कॉन्टिनेंट पर पहुंचा है? साउथ अमेरिका पर पहुंचा है। तो ये माइग्रेशन का पैटर्न समझ में आया कि नहीं आया? कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट करें, ये माइग्रेशन पैटर्न क्लियर हुआ कि नहीं? फटाफट फटाफट आपके कमेंट आने चाहिए guys. Human migration pattern clear हुआ कि नहीं? तब आते हैं हम प्री history पर।
Now pre history की बात करते, प्रागैतिहास की बात करते। अब आपको यह समझ में आ रहा होगा कि इसको हमने stone age नाम क्यों दिया, प्री history क्यों नहीं दिया, क्योंकि इसके पहले की कहानी बेहद जरूरी थी, आपको हर एक कहानी जानना जरूरी है, इसलिए इसको नाम दिया गया था चैप्टर को stone age. Stone age और प्री history में बहुत अंतर है, तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। Stone age में आपको ह्यूमन इवोल्यूशन वगैरह को भी ध्यान में रखना है। Clear? Now come to the pre history यानी पीपलिंग ऑन अर्थ, जब लोगों का जमावड़ा बढ़ना शुरू हुआ, इसकी बात करते हैं। आते हैं प्री history या stone age को देखें, पाषाण युग या प्रागैतिहास को देखें तो इसको कई पार्ट में बांटा गया है। पैलियोलिथिक एज यानी पूरा पाषाण काल, मीजोलिथिक एज मध्य पाषाण काल, नियोलिथिक एज नौ पाषाण काल, मेगालिथिक एज महापाषाण काल एंड चाल्कोलिथिक एज ताम्र पाषाण काल। तो ये इसका जो है मेजर डिवीजन है। ये नाम समझ में आए कि नहीं आए? जो बड़े डिवीजन किए गए हैं ये नाम क्लियर हुए कि नहीं? नाम समझ में आए कि नहीं आए? फटाफट फटाफट कमेंट करेगा इस, ये नाम क्लियर हुए कि नहीं? आते हैं stone age को बेसिकली डिवाइड किया गया है। पैलियोलिथिक का मतलब होता है ओल्ड stone age, पूरा पाषाण काल। मीजोलिथिक का मतलब होता है मिडिल stone age, मध्य पाषाण काल। नियोलिथिक का मतलब होता है न्यू stone age, नौ पाषाण काल। एंड चाल्कोलिथिक का मतलब होता है कॉपर एज, ताम्र युग। और साउथ इंडिया में जो आया वह था मेगालिथिक एज, महापाषाणिक काल। तो यह चीज ध्यान में रखे रहिएगा। जी हां बिल्कुल, पीडीएफ और पीपीटी बिल्कुल अलग-अलग रहेगी, ये बात ध्यान में रखे रहिएगा। पीडीएफ और पीपीटी बिल्कुल अलग-अलग रहती है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा, पीडीएफ और पीपीटी आपकी अलग-अलग रहेगी। क्लियर है? आ जाइए इधर प्री history की बात करते हैं, प्रागैतिहास की। प्रागैतिहास का मतलब है in this age no written history are available, कोई भी लिखित इतिहास या ऐतिहासिक साक्ष्य लिखित रूप में उपस्थित नहीं है। The first symptoms of this age is in India is obtained by Robert Bruce Foote in 1859, which was later declared in 1863. इस युग के सबसे पहले साक्ष्य रॉबर्ट ब्रूसफुट द्वारा अठारह सौ उनसठ में प्राप्त किए गए पोलावरम आंध्र प्रदेश से। कहां से प्राप्त किए गए? पोलावरम आंध्र प्रदेश से प्राप्त किए गए।
और इसके बारे में डिक्लेरेशन कब किया गया? 1863 में किया गया। समझिएगा, ऑब्टेन करना, जैसे अगर हम बात करें सिनौली आजकल चर्चा में है, 2005 में सिनौली से चीजें मिलनी शुरू हुई, लेकिन उसके बारे में डिक्लेरेशन कब होता है? 2021 में आकर के डिक्लेरेशन होता है और भारत के इतिहास को नए सिरे से देखे जाने की बात की जाती है। सेम चीज समझिएगा, ऑब्टेन कब किया इन्होंने, इसके बारे में जो फॉसिल्स वगैरह मिले, टूल्स वगैरह मिले, कब ऑब्टेन किया? 1859 में। कब डिक्लेरेशन किया है? 1863 में, 1863 में। और इन्होंने ऑब्टेन क्या किया था, यहां से क्या प्राप्त किया? हैंड एक्स, हस्त कुठार, पत्थर की बड़ी बनी हुई हाथ की कुल्हाड़ी प्राप्त की, हस्त कुठार प्राप्त किया। और ये कौन से एज का था? प्लीस्टोसीन एज का, प्लीस्टोसीन काल का। क्या प्राप्त किया था वह देख लीजिए। इन्होंने रॉबर्ट ब्रूसफुट यह है, इन्होंने इसको प्राप्त किया तमाम सारी चीजें रॉबर्ट ब्रूसफुट, और इनके द्वारा जितनी भी चीजें मिली वह सब कहां रखी हुई हैं? कलकत्ता के म्यूजियम में रखी हुई हैं। ठीक है, रॉबर्ट ब्रूसफुट के कलेक्शन की अगर हम बात करें तो इंडियन म्यूजियम में रखा हुआ है, टूल्स वगैरह कहां रखा हुआ है? इंडियन म्यूजियम में रखा हुआ है। तो ये सवाल आपसे पूछा जाता है कि कब जो है किसने प्राप्त किया, ठीक, और कब इन्होंने डिक्लेरेशन दिया था? 1863 में। तो ये ध्यान में रखे रहिएगा, 1863 में डिक्लेरेशन दिया है, ऑब्टेन कब किया है? 1859 में। तो दोनों पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। क्लियर? कमेंट फास्ट गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करें, क्लियर हुआ कि नहीं? इसके अलावा अगर हम बात करें तो जैसे ही ये चीज मिला, ये माना जाने लगा कि भारत में भी एंशिएंट टाइम में, प्राचीन काल में, प्री हिस्टोरिक एरा में लोग रहा करते थे। अब इसके लिए लगातार खोज होनी शुरू हो गई, इसके लिए लगातार खोज होनी शुरू हो गई, डिस्कवरी स्टार्ट कर दी गई 1935 में, 1935 में डी टेरा और पीटरसन, डी टेरा और पैटरसन जो कि येल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते थे। येल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कहां है? इंग्लैंड में स्थित है। यहां से बिलोंग करने वाले डी टेरा और पीटरसन और उनके साथी लोगों ने मिलकर के पाकिस्तान के उस समय जो है पाकिस्तान अविभाजित भारत का हिस्सा हुआ करता था, पाकिस्तान के पटवार रीजन में, पटवार क्षेत्र में इन्होंने एक्सकवेशन किया, उत्खनन किया शिवालिक माउंटेन रेंज में। कौन से माउंटेन रेंज में एक्सकवेशन शुरू किया? शिवालिक माउंटेन रेंज में एक्सकवेशन शुरू किया और यहां से सोन रिवर वैली, सोहन नदी की घाटी से बहुत सारे इन्होंने टूल्स प्राप्त किए, बहुत सारे उपकरण प्राप्त किए सोहन रिवर वैली से। तो इसको इन्होंने नाम दिया सोहन इंडस्ट्रीज सोहन के औद्योगिक क्षेत्र नाम दिया गया। सोहन रिवर वैली के जो एरियाज रहे ये जो है यहां से मिले। आर्कियोलॉजिस्ट थे ये, ये जो है सभी लोग आर्कियोलॉजिस्ट, ये जो है ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं थे, ये अनऑर्गेनाइज्ड वे में थे। तमाम सारे लोग अलग-अलग जो है प्रयास करना शुरू किए। Now come to the next point. अभी मेहरगढ़ पर नहीं आते हैं, पहले यहां पर रहिए, ठीक है। लोअर पैलियोलिथिक एज की बात करें, निम्न पुरा पाषाण काल की। पैलियोलिथिक एज को जो है कई पार्ट में बांटा गया है, ठीक, तीन पार्ट में बांटा गया, lower palaeolithic age, middle palaeolithic age और upper palaeolithic age. Palaeolithic age itself divided into three parts. जो पूरा पाषाण काल है उसको तीन भागों में बांटा गया है। लोअर पैलियोलिथिक एज निम्न पूरा पाषाण काल, मिडिल पैलियोलिथिक एज मध्य पूरा पाषाण काल एंड अपर पैलियोलिथिक एज उच्च पूरा पाषाण काल में बांटा गया। Now come to the lower palaeolithic age, निम्न पूरा पाषाण काल की अगर हम बात करें, निम्न पूरा पाषाण काल समझिएगा इसको, लोअर पैलियोलिथिक एज को समझिएगा। बिफोर 1960, 1960 से पहले lower palaeolithic age known as stone age, lower palaeolithic age को पाषाण काल ही माना जाता था, माइक्रो डिवीजन नहीं किया गया था, ठीक है, माइक्रो डिवीजन नहीं किया गया। नहीं, ये कोर्स है जो आपको रेगुलर कोर्स कराया जा रहा है, उसकी डेमो क्लास दी जा रही है। एनसीईआरटी वह जो है यूट्यूब पर चल रहा है, लेकिन यहां पर यह जो क्लास कराई जा रही है वह आपका रेगुलर कोर्स है। रेगुलर कोर्स की डेमो क्लास आपको आज प्रोवाइड की जा रही है। एक आध क्लास और भी सब्जेक्ट की प्रोवाइड कर दी जाएगी, बट आपको सारी क्लासेस को पढ़ने के लिए कोर्स में एडमिशन लेना होगा। बेहद नॉमिनल फीस है, टू ट्रिपल नाइन मात्र, उनतीस सौ निन्यानवे रुपए मात्र फीस है। आप जो है यहां पर जो है एडमिशन ले सकते हैं। आ जाइए यहां पर अगर हम बात करें, जो भी टूल्स मिले इनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, दो कल्चर में डिवाइड किया गया, यानी lower palaeolithic age divided into two cultures, इसे दो संस्कृतियों में बांटा गया है। पहला chopper chopping pebble culture, chopper chopping pebble culture, गंडासा, चॉपर यानी गंडासा, कुट्टनी, अनगढ़ पत्थर, की संस्कृतियां। ठीक है, चॉपर, चॉपिंग, पेबल कल्चर, गंडासा, कुट्टनी और अनगढ़ पत्थर वाली संस्कृतियां। यहां पर अगर हम बात करें तो जो स्टोन टूल्स मिले हुए हैं, जो भी पत्थर के उपकरण मिले हुए हैं, these stone tools obtained on the bank of river Sohan, Sohan नदी के किनारे से मिले हुए हैं, which is tributary of river Indus in Punjab, Pakistan. Pakistani Punjab के एरिया में सिंध नदी की सहायक नदी है सोहन नदी, वहीं से यह तमाम सारे उपकरण मिले हुए हैं, स्टोन के बने हुए हैं। ये सभी किसके बने हुए हैं? पत्थर के बने हुए उपकरण प्राप्त हुए हैं। ठीक, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? सोहन इंडस्ट्री कहते हैं। How many layer obtain from this area? Sohan river valley से कितने लेयर मिले हुए हैं? Five layer is obtain from that particular area. पांच स्तरों पर अलग अलग काल के उपकरण मिले। कहां से? सोहन नदी घाटी क्षेत्र से। और ये सभी उपकरण फ्लैट बेस थे, राउंडेड थे और क्वार्टजाइट पत्थरों के बने हुए थे। कौन से प्रकार के पत्थरों के बने हुए थे? They constructed by the quartzite tools. ये क्वार्टजाइट पत्थरों के बने हुए उपकरण थे। ऐसे जो है तमाम सारे जानवरों का शिकार करना शुरू किया और देखिए यहां पर अनगढ़ पत्थरों को उठा करके, बड़े-बड़े पत्थरों को उठा करके मारना शुरू किया और उसने ये देखा इनमें जो नुकीले पत्थर हैं वह ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। बड़े-बड़े पत्थरों को उठा करके इसने इस तरीके से मारना शुरू किया। देखा उसने कि जो नुकीले पत्थर हैं वह हमें ज्यादा सुरक्षा दे रहे हैं, तमाम सारे जानवरों को हमसे दूर रख रहे हैं। तो ये तमाम सारे उपकरणों का प्रयोग उसने करना शुरू किया सोहन रिवर वैली में और इसके बाद इसने गुफाओं में आश्रय लेना शुरू कर दिया, शेल्टर लेना शुरू किया केव में, क्योंकि मौसम की मार से बचने के लिए इसको गुफाएं बेहद अच्छा साधन महसूस हुई। एक खास चीज और समझिएगा कि यहां पर उन्होंने जानवरों को मारा और फिर लकड़ियों को लगा करके अपने गुफाओं के सुरक्षा करनी शुरू कर दी स्टिक्स के माध्यम से, और साथ ही तमाम सारे जो जानवरों की स्किन थी उनको लेकर के यहां पर पियर्सिंग करना शुरू कर दिया और कपड़े बना करके उसी से पहनने शुरू कर दिए। एनिमल्स के जो तमाम सारे स्किन हैं जैसे बाघ की छाल और सारी चीजें जो है यह पहननी शुरू कर दी। नहीं, बाइलिंगुअल क्लास है ये, क्लास बाइलिंगुअल है, सो ध्यान में रखे रहिएगा। इलेबोरेशन हिंदी में, पीपीटी आपकी जो है वह इंग्लिश में और हिंदी में इलेबोरेशन, तो ध्यान रखे रहिएगा, ये बाइलिंगुअल क्लास है।
ठीक, आते हैं इसमें भी हैंड एक्स कल्चर की अगर हम बात करें, जो हैंड एक्स मिले पत्थर की कुल्हाड़ी हाथ की। अब देखिए कुल्हाड़ी की तरह यहां पर शार्प किया गया है और ये पत्थर है, इसको कुल्हाड़ी की तरह प्रयोग में लाया गया। आगे चल करके जो है इसी के विकसित स्वरूप को आप देख सकते हैं, जब यहां पर फ्लेकिंग की गई है, तराश करके निकाले गए तमाम सारे जो है पत्थर निकाले गए। पहले सिंगल साइड फ्लेकिंग की गई, एक तरफ से धार निकाली गई, फिर डबल साइड फ्लेकिंग की गई। देखा गया कि जो दोनों तरफ से धार पड़ी हुई है वह पत्थर, वह कुल्हाड़ियां ज्यादा तेजी से काम कर रही हैं। यह है आपका गंडासे की तरह काम कर रहा है। देखिए ये क्या है आपका चॉपर है, ये हैंडेक्स है और ये चॉपिंग है, कुटनी का काम कर रहा है। तो चॉपर, चॉपिंग, हैंडेक्स आप देख सकते हैं कैसे है ये पूरा का पूरा। आते हैं सेकंड की बात करते हैं, hand axe culture, it is obtained from Kortaliyar river basin, या जो है कोरतलियार नदी घाटी में मिला, which is near to the Chennai, Chennai से रहा। ठीक, अतिरम पक्कम और बदमदुरई दो प्लेस हैं, एक है Attirampakkam and another is Vadamadurai. Attirampakkam और बदमदुरई से दो जगहों से मिले स्टोन टूल्स बेहद महत्वपूर्ण है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि ये जो है दो स्टोन, जो दो जगहें हैं जहां से स्टोन टूल्स मिले हुए हैं हैंडेक्स कल्चर के तहत कहे जाते हैं, वो जो है यहां पर कौन कौन से हैं, पहला सोहन कल्चर, दूसरा हैंडेक्स कल्चर। हैंडेक्स कल्चर या जो है अतिरम पक्कम और बदमदुरई से प्राप्त हुए हैं, नियर टू द चेन्नई। कौन सी नदी के किनारे हैं? On the bank of river Kortaliyar, Kortaliyar नदी घाटी के किनारे हैं। ठीक, जनरली ये कैसे हैं? रेक्टेंगुलर हैं, राउंडेड हैं, क्लीवर टूल्स भी यहां से मिले हुए हैं, खुरचनी प्रकार के क्लीवर यानी खुरचनी प्रकार के उपकरण भी पत्थर के मिले हुए हैं यहां से। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा, ऐसे स्टोन टूल्स के अलावा खुरचनी प्रकार के पत्थर भी यहां से प्राप्त हुए हैं। जैसे अगर हम देखें तो एक खास सवाल आता है कि भाई सोहन रिवर वैली वो नॉर्थ साइड में है और Kortaliyar river valley extreme south में है, एक एक्सट्रीम नॉर्थ वे, वेस्ट वाले एरिया में है और एक जो है एक्सट्रीम साउथ वाले एरिया में है। तो क्या कोई ऐसा प्लेस था जहां से इन दोनों के बारे में जानकारी मिलती है? तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि एक प्लेस ऐसा भी है, उसका नाम है चौंतरा। चौंतरा ये जो है बोथ कल्चर का, जो हैंडेक्स कल्चर है यानी कोरतलियार और सोहन रिवर वैली का कल्चर है, इन दोनों का मीटिंग प्लेस है। यानी यहां से hand axe, cleaver, chopper, chopping, pebble सब कुछ मिला हुआ है। यहां से देखिए सेम टाइप का hand axe, chopper, chopping, cleaver ये सभी मिला हुआ है। यानी अगर आपसे यह पूछा जाए कि first tools used by man, मानव द्वारा पहला प्रयोग में लाया गया हथियार क्या था? हैंड एक्स। पहला उपकरण, first stone tools which was constructed by humans, जिसका निर्माण मानव द्वारा किया गया, that is hand axe.
क्या है? हस्त कुठार, हाथ की कुल्हाड़ी। समझ में आया कि नहीं आया? ये क्लियर हुआ कि नहीं? Comment fast. Now middle Palaeolithic age, मध्य पुरा पाषाण काल आते हैं। मध्य पुरा पाषाण काल में लोअर पैलियोलिथिक एज क्लियर हुआ कि नहीं? Comment fast. Lower Palaeolithic age पूरी तरीके से समझ में आया कि नहीं आया? कमेंट फास्ट गाइस, फटाफट फटाफट कमेंट करो, जल्दी जल्दी कमेंट करो गाइस, कमेंट फास्ट। आज आप लोगों को यह समझ में आ रहा होगा कि कैसे सिविल सर्विसेज और इन सब में अंतर क्या है और कितना डीप आपको पढ़ना होता है। बाकी क्लासेस और सिविल सर्विसेज में क्या डिफरेंस है ये आपको बेहतर ढंग से समझ में आ रहा होगा आज। क्लियर है कि नहीं? कमेंट फास्ट, जल्दी जल्दी कमेंट करें गाइस, कमेंट फास्ट। आते हैं मिडिल पैलियोलिथिक एज की बात करते हैं, मध्य पुरा पाषाण काल की। In India first identification of this age is obtained by H D Sankalia in 1956 from Nevasa. इस युग के सबसे पहले साक्ष्य एच डी सांकलिया ने नेवासा से प्राप्त किए। एच डी सांकलिया द्वारा नेवासा से प्राप्त किए गए। The main tools of this age is flaked pebble, querd, blade, borer, cleaver, hand axe, harrow etcetera. इस काल के प्रमुख उपकरण रहे तराशे गए पेबल, क्रोड, ब्लेड जैसे उपकरण, बोरर, छेदनी, क्लीवर, खुरचनी, हैंड एक्स, हस्तकुठार और हैरो। ये सभी इस युग के प्रमुख उपकरण रहे। इसके सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो कई और जगहों से मध्य पुरा पाषाण काल के अवशेष मिले हुए हैं। जैसे अगर हम बात करें भीमबेटका, रायसेन डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में, रातापानी टाइगर रिजर्व में है भीमबेटका, वहां से मिले हुए हैं। भेड़ाघाट जबलपुर से मिले हुए हैं। बेलन रिवर वैली मिर्जापुर से मिले हुए हैं, मिर्जापुर की बेलन रिवर वैली से मिले हुए हैं। सिंगरौली सोनभद्र से मिले हुए हैं और चकिया चंदौली उत्तर प्रदेश से मिले हुए हैं। तो इतने जगहों से लोअर पैलियोलिथिक एज के सिम्टम प्राप्त हुए हैं। निम्न पुरापाषाण काल के जो अवशेष मिले हैं वह भीमबेटका, भेड़ाघाट, बेलन रिवर वैली, सिंगरौली और चकिया से प्राप्त हुए हैं। ये क्वेश्चन सब पूछे गए हुए प्रश्न हैं, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में सभी आ चुके प्रश्न हैं, तो ये ध्यान में रखे रहिएगा। जैसे ये पूछा गया है कि भीमबेटका कौन से टाइगर रिजर्व में है, रातापानी टाइगर रिजर्व में है। Now come to the upper Palaeolithic age, उच्च पुरा पाषाण काल की बात करते हैं। अपर पैलियोलिथिक एज, उच्च पुरा पाषाण काल।
कमेंट फास्ट गाइस, समझ में आ रहा है कि नहीं? जल्दी जल्दी कमेंट करें, comment fast. In India its first identification is obtained by M L K Murthy from Renigunta, Chittoor, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के चित्तूर में रेणुगुंटा से एम एल के मूर्ति द्वारा सबसे पहले इसके साक्ष्य प्राप्त किए गए, उच्च पुरा पाषाण काल के साक्ष्य प्राप्त किए गए। In this age human started to use bone tools along with stone tools. उच्च पुरा पाषाण काल तक आते आते मानव वह जो है हड्डियों के उपकरणों का भी प्रयोग करना शुरू कर चुका था। पत्थर के उपकरणों के साथ साथ वह हड्डियों के उपकरण भी प्रयोग में लेकर के आना शुरू कर दिया था। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें तो मैचेट चितामुनि गावी केव यह जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है। यहां से बहुत सारे बोन टूल्स मिले हुए हैं, हड्डी के उपकरण मिले हुए हैं। कहां से? मैचेट चितामुनि गावी केव, जो कि कहां है? आंध्रा प्रदेश में। ये तमाम सारे टूल्स वहां से मिले हुए हैं बोन्स के। जैसे ये हड्डी की बनी हुई आप देख सकते हैं, यहां पर हारपून है, इसके अलावा बोन की निडल है, बोन का रैथ है, तमाम सारे नेकलेस मिले हुए हैं, तमाम सारी चीजें बोन की बनी हुई मिली। तो ये बोन टूल्स कब मिले हुए हैं? अपर पैलियोलिथिक एज में। और कौन सी गुफा से मिले हुए हैं? तो गुफा का नाम याद रखे रहिएगा, Machete Chintamani Gavi cave which is located in Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में स्थित इस केव से ये तमाम सारे बोन टूल्स प्राप्त हुए हैं। नाउ इसके अलावे लोहंदा नाला एरिया प्रयागराज से मातृ देवी की बोन की आइडल्स मिली हुई है, हड्डी की बनी हुई मूर्ति मिली हुई है लोहंदा नाला एरिया प्रयागराज से। ठीक, पैलियोलिथिक एज में ह्यूमन लाइफ कहां पर रहता था? ह्यूमन जो है वह human live in under open sky. Palaeolithic age में पूरा पाषाण काल में मानव वह खुले आसमान के नीचे रहता था। He was hunter and food gatherer, वह शिकारी और खाद्य संग्राहक था। और ये पैलियोलिथिक कल्चर कब डेवलप हुआ? प्लीस्टोसीन काल में डेवलप हुआ, प्लीस्टोसीन युग में डेवलप हुआ। तो पूरा का पूरा पैलियोलिथिक समझ में आया कि नहीं आया? पैलियोलिथिक एज से जैसे ही हम आगे की तरफ बढ़े, चीन की चाओजू कोजियन केव में, चाओजू कोजियन केव चाइना, चाओजू कोजियन केव चाइना, यहां पर मानव ने सबसे पहले फायर की डिस्कवरी किया, आग खोजी गई। ये आग की खोज ने पूरी तरीके से कहानी बदल दिया, पूरी कहानी आग की खोज ने बदल दिया।
आग की खोज से सेक्स डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गया। समझ में आया? आग की खोज से सेक्स डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गया क्योंकि जो स्त्रियों की बनावट होती है वह चीजों को सहेज के रखने की होती है। हर एक चीज को सहेज के रखने की उनकी जो शारीरिक बनावट है वह ऐसी होती है, हर एक चीज को सहेज के रखती है। उनके जो थंब की बनावट है वो, जैसे आप अपने थंब की बनावट को देखें तो जितने भी मेल लोगों की थंब की बनावट होती है वो कर्वेचर लिए हुए होती है, कर्व लिए हुए होती है। जबकि जो फीमेल के थंब की बनावट है वो फ्लैट होती है, उनका थंब जो है वो कर्व लिए हुए नहीं होता है, फ्लैट होता है। और यही कारण है कि बारीक कामों में स्त्रियां निपुण होती हैं, क्योंकि सरफेस एरिया बहुत नहीं बनता है, कर्व होने के कारण सरफेस एरिया हल्का बनता है। तो बारीक कामों में जैसे कालीन इंडस्ट्रीज में, इसके अलावा जो है बैंगल इंडस्ट्रीज में, चूड़ी उद्योग में और मैट इंडस्ट्रीज, कालीन उद्योग में स्त्रियों का इस्तेमाल बहुतायत किया जाता है। ठीक है, तो क्यों किया जाता है? क्योंकि उसके लिए वो मुफीद होता है, उनके लिए बारीक काम में वो बहुत निपुण होती है। इसे एक नुकसान भी है। एक नुकसान ये है कि सेक्स डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गया। सबसे बड़ा नुकसान तो यही हुआ, अपर पैलियोलिथिक एज से ही डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हुआ। क्यों? क्योंकि पहले क्या था, सब शिकार में जाते थे, सब कुछ करते थे। आग ने बहुत सारी चीजें कर दिया, ठंड से बचाव लेकर के आई, लोगों को आराम मिला, जंगली जानवरों से जो है बचाव मिला, खाना पका हुआ मिलने लगा, तो ये सारी चीजें यहां पर होने लगी। आग को बचा करके रखना, स्त्रियों, आग बड़ी इन्वेंशन हुआ तो आग हर कोई नहीं जला पाता था। आग को चकमक पत्थर को रगड़ करके जलाना होता था, सबके पास चकमक पत्थर नहीं होता था। तो अब एक बार आग जल गई तो उसको जलाए रखना स्त्रियों की जिम्मेदारी होती थी, वह घरों में पैक हो गई, क्योंकि आग बाकी चीजों से ज्यादा महत्वपूर्ण थी। भोजन, शिकार, वह सब तो पुरुष भी कर सकते थे, आग को संभाल के रख पाना ज्यादा समय तक वह स्त्रियों के लिए संभव था और इसलिए उनको घरों में पैक कर दिया गया। इसका एक दूसरा पहलू भी है, स्त्रियां अच्छा खाना कभी नहीं बनाती हैं, यह अपोजेबल थंब के कारण होता है, कभी भी अच्छा खाना नहीं बनाती है, तो मजबूरी है कि उनकी तारीफ करनी पड़ती है। दुनिया भर के 99.9% मेल जो है शेफ हैं, जो 5 स्टार होटल के शेफ हैं, तमाम सारे शेफ हैं, वो सब कैसे हैं? मेल हैं, फीमेल नहीं है। अच्छा खाना कभी नहीं बनाती हैं, मजबूरी है, तारीफ नहीं करोगे तो अगले दिन से बोल दिया जाएगा आप ही बनाओ, तो, तो मजबूरी है, तारीफ करना पड़ता है कि नहीं बहुत अच्छा खाना बनाती है। आप देख लीजिए किसी दिन फंक्शन होने वाला होता है, क्या होता है, बोल दिया जाता है कि पूरे बिरादरी में नाक कट जाएगा, फंक्शन हो रहा है, खाना मत बनाओ।
ठीक है, तो खाना मत बनाओ ये बोल दिया जाता है कि भाई पूरे बिरादरी में कहानी खराब हो जाएगा। ठीक है, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि वो खाना नहीं बनाती, ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। क्लियर है? अच्छा खाना कभी नहीं बनाती है, तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। और पुरुष अच्छा खाना बनाते हैं, क्योंकि महिलाएं जब भी खाना बनाएंगी चम्मच से सारा कुछ, मसाला नमक सब कुछ चम्मच से, और पुरुष खाना बनाएंगे बायोलॉजी जोड़ते हैं भाई, अच्छा खाना इसलिए बनाते हैं, बायोलॉजी जोड़ते हैं, अपनी बायोलॉजी जोड़ेंगे चीजें अच्छी होंगी। तो ये आग की खोज ने डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट किया। चाइना वाले वैसे भी डिस्क्रिमिनेट करते रहते हैं दुनिया भर की। आग लगाना चाइना वालों का काम, और दिमाग में रखे रहिएगा कहां पर जो है आग की खोज हुई है, चाइना में। देखिए दुनिया भर के पड़ोसी देशों में आग लगाने का काम करते हैं, पड़ोसी सीमाओं पर दुनिया भर के जो है विवाद पैदा करते हैं चाइना के लोग, और आग की खोज कहां हुई, चाइना में। ऐसे आप याद रखे रहेंगे। तो इस पॉइंट को दिमाग में आप रखे रहिएगा। आते हैं स्टेट वाइज डिस्क्रिप्शन की हम बात करते हैं कि अपर और लैटर पैलियोलिथिक एज के जो साइट मिले हुए हैं स्टेट वाइज उनको देखते हैं। स्टेट की अगर हम बात करें, अफगानिस्तान के जोवाजान स्टेट में संघाओ केव मिली हुई है। संघाओ केव आर्कियोलॉजिकल साइट्स को याद रखना है आपको। ये तमाम सारे पुरातात्विक स्थल हैं जो अपर पैलियोलिथिक एज या लेटर पैलियोलिथिक एज के कहे जाते हैं। इनके नाम आपको याद रखना है। अफगानिस्तान के जोवाजान से संघाओ केव, पंजाब, पाकिस्तान वाले पंजाब से इंडस रिवर वैली में रोरी, राजस्थान में अजमेर डिस्ट्रिक्ट में बूढ़ा पुष्कर से, इसके अलावा गुजरात के विसादी नामक प्लेस से अपर पैलियोलिथिक एज के टूल्स मिले हुए हैं। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कहां कहां से मिले हुए हैं। जोवाजान पाकिस्तानी पंजाब में रोरी और बूढ़ा पुष्कर राजस्थान और गुजरात के विसादी से अपर पैलियोलिथिक एज के सिम्टम मिले हुए हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश में कई सारी जगहों से आर्कियोलॉजिकल साइट्स मिली हुई हैं, जैसे जोगडाहा, भीमबेटका, बबुरी, रामपुर और बगूर। यहां से जो है स्टोन टूल्स मिले हुए हैं अपर पैलियोलिथिक एज के। उत्तर प्रदेश में अगर हम बात करें, बेलन रिवर वैली से बोन मेड स्ट्रक्चर मिला हुआ है, लोहंदा नाला एरिया से मातृ देवी का, जो कि मेजा तहसील वाले एरिया में पड़ता है, इलाहाबाद प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट में, और अपर पैलियोलिथिक साइट है यहाँ का। इसके अलावा सोन नदी की घाटी में चोपन के निकट, सोनभद्र में चोपन के निकट भी तमाम सारे स्टोन टूल्स मिले हुए हैं। झारखंड सिंहभूमि डिस्ट्रिक्ट से, सिंहभूमि एरिया से मिले हुए हैं। महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो जलगांव डिस्ट्रिक्ट में स्थित है पाटने, यहां से भी जो है मनके वगैरह मिले हुए हैं, साथ ही यहां से शुतुरमुर्ग का अंडा मिला हुआ है। ये क्वेश्चन आपके जो है सीएससी में आ चुका है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आ चुका है कि ऑस्ट्रिच एग कहां से मिला हुआ है, शुतुरमुर्ग का अंडा कहां से मिला हुआ है, पाटने से मिला हुआ है। पाटने कहां है? जलगांव महाराष्ट्र में। इसके अलावा भाडने और इनाम गांव से भी इसके जो है अवशेष प्राप्त हुए। तो पाटने, भाडने, इनाम गांव, इन सभी जगहों से इनके सिम्टम्स मिले हुए हैं, ये ध्यान में रखे रहिएगा। आंध्र प्रदेश में रेनीगुंटा, बेमुला, यारागांव, डापालेम केव, ये तमाम सारी चीजें, जैसे बिलासुरगम की जगह पर यहां से जो है साक्ष्य मिले हुए हैं हर्थ के इंडिया में, और इंडिया में पहला जो है सबसे प्राचीन साइट है जहां से हर्थ मिला हुआ है। ये बिल्कुल नई खोजें हैं, सब बिल्कुल डेवलप हैं, इनको ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा कर्नूल से, फिर मुछटला से, ये इसके अलावा चिंता मनुगावी केव जो आंध्र प्रदेश की है वहां से मिले हुए हैं। फिर आपको बेतम चेरला, बेटम चेरला भी ये बिल्कुल नई साइट है जो अपर पैलियोलिथिक एज के यहां से सिम्टम मिले हुए, बेटम चेरला। इसके अलावा कर्नाटका, कर्नाटका में जो है गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट में शोरापुर, दोआब वाले एरिया में स्थित है शोरापुर, और बीजापुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित। तो ये तमाम सारी चीजें यहां से आपको मिली हुई हैं, तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। क्लियर है? तो अगर आप पाटने से हैं तो बेहतर ढंग से जान रही होंगी चीजों को। और ये पूरा का पूरा पैलियोलिथिक कैंप में क्या-क्या चीजें हुई आप इसको देख सकते हैं। पहले जो है मानव फूड गैदरर और हंटर था, बर्ड्स का शिकार करता था, फिशिंग करता था, ये सब करता था। फिर उसने जो है इसके जानवरों की स्किन निकालना शुरू किया और उनसे जो है तमाम सारे कपड़े वगैरह बनाने शुरू किए। फिर आग की खोज हुई तो इसने भून करके खाना शुरू किया। पहले ये जो है मीट को कच्चा निकाल लेता था, ड्राई करता था और ड्राई करके सुखा करके खा जाता था, इस तरीके से खाता था। बाद में जब आग की खोज हुई तो पका करके खाना शुरू किया, कुक करना शुरू किया। इसके अलावा धीरे धीरे वह हट बनाना शुरू कर दिया, झोपड़ियां बनाना शुरू किया। ये जैसे ही आग की खोज हुई, मानव पैलियोलिथिक एज से आ गया सीधे जो है वह अब पैलियोलिथिक एज को क्रॉस करते हुए जो है मीजोलिथिक एज में आ गया, मध्य पाषाण युग में आ गया। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। ये पूरा का पूरा जो मैंने आपको पढ़ाया हुआ है उसका एक शार्ट फॉर्म में, एक शार्ट समरी सिंगल स्लाइड में, एक शार्ट समरी सिंगल स्लाइड में आपको यहां पर दी हुई है, तो इसको आप देख सकते हैं।
Comment fast. ये शॉर्ट समरी है कि इसका टाइम पीरियड कब से कब तक रहा, अपर का, मिडिल का और लोअर का, इन तीनों का। इनमें काम क्या कर रहा है, हंटिंग, फिशिंग, फूड गैदरिंग का काम कर रहा है, शिकारी, खाद्य संग्राहक और मछली मारने वाला। यहाँ पर चॉपर, चॉपिंग, क्लीवर, हैंड एक्स, यहाँ पर ब्लेड, बोरर, पॉइंटर, स्क्रैपर, यहाँ पर स्क्रैपर के साथ साथ ब्यूरिन भी आ गया है। यहाँ पर पेबल हैं, अनगढ़ पत्थर हैं, यहाँ पर फ्लेकिंग स्टार्ट हो गई है, यहाँ पर फ्लिंट हैं, चमकीले पत्थर, जो नुकीले पत्थर हैं वो आ गए हैं। यहाँ पर क्वार्टजाइट पत्थर है, यहाँ पर भी क्वार्टजाइट पत्थर, यहाँ पर चर्ट, जैस्पर और बोन के टूल्स आ गए। तो होपफुली पैलियोलिथिक एज आपको पूरी तरीके से क्लियर हुआ होगा ना। ये तमाम सारे टूल्स जो बोन के मिले हुए हैं अलग-अलग जगहों से, बोन और स्टोन के टूल्स जो मिले हुए हैं वह आपको दिखाए गए। तो ये पूरा का पूरा palaeolithic age. Now come to the important sites. आपको सारी साइट्स नहीं याद हो रही हैं तो आप ऐसे याद कर सकते हैं। लोअर पैलियोलिथिक एज में सोहन रिवर वैली से पाकिस्तान में, कश्मीर और थार डेजर्ट वाले एरिया में, बेलन नदी की घाटी मिर्जापुर उत्तर प्रदेश से, बिडवाना राजस्थान से, नर्मदा वैली से, इन सभी जगहों से साक्ष्य मिले हुए हैं। मिडिल पैलियोलिथिक के नर्मदा नदी के किनारे और तुंगभद्रा रिवर वैली के किनारे। अपर पैलियोलिथिक में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, फिर सेंट्रल मध्य प्रदेश, केंद्रीय मध्य प्रदेश का जो हिस्सा है वो, महाराष्ट्र, साउदर्न यूपी और साउथ बिहार वाले एरिया से तमाम सारे साक्ष्य मिले हुए हैं। आप चाहे तो ऐसे एरिया वाइज याद कर सकते हैं, आपको प्लेस वाइज, आप किसी भी तरीके से आपसे प्रश्न पूछा जाए आप इस प्रश्न को करने के लिए सक्षम हैं। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा कि किसी भी तरीके से आपको प्रश्न पूछा जाए, हर तरीके से मैंने आपको करा दिया। और ये जो है मैप आपको नोट्स में मैं प्रोवाइड करा दूंगा, तो ये मैप जो है नोट्स में रहेगा, इसको आप ध्यान में रखे रहिएगा। पैलियोलिथिक साइट्स के बारे में बताता है। इंडिया में जितनी भी पैलियोलिथिक साइट है उनका प्लेसिंग कहां पर, जैसे डीडवाना यहां पर है, ठीक है, रोर यहां पर है, तो हर एक जो प्लेस है उनके बारे में बताया हुआ है कि पैलियोलिथिक एज के जो साइट्स हैं वो कैसे कैसे थे, कहां पर थे। ठीक, आते हैं मीजोलिथिक एज की बात करते हैं, मध्य पाषाण काल की। मीजोलिथिक एज यानी मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल की अगर हम बात करें, it is also known as middle stone age, second part of stone age भी कहते हैं, पाषाण युग का दूसरा भाग कहते हैं। कमेंट फास्ट गाइस, फटाफट फटाफट कमेंट करें, लाइक और शेयर भी करते रहें।
लाइक और शेयर भी करते रहें इसको। इंडिया में इसका समय 9000 बीसी से 4000 बीसी तक माना जाता है। 9000 ईसा पूर्व से लेकर के यह 4000 ईसा पूर्व तक का माना जाता है। और इसमें माइक्रोलिथिक यानी स्मॉल ब्लेड जो स्टोन टूल्स हैं वह यूज में लाए गए। माइक्रोलिथ का मतलब होता है लघु पाषाण उपकरण, यानी छोटे-छोटे जो पत्थर के उपकरण हैं वह प्रयोग में लाए गए। मेसोलिथिक एज की अगर हम बात करें, it is transitional phase between the Palaeolithic and Neolithic. यह पूरा पाषाण काल और नव पाषाण काल के बीच का यह जो है संक्रमण काल है, जो है यह पूरा का पूरा एरिया। यहाँ के लोगों की अगर हम बात करें तो ये हंटिंग, फिशिंग, फूड गैदरिंग का काम करते हैं, शिकारी हैं, मछली पकड़ने का काम करते हैं और खाद्य संग्राहक हैं। इसके अलावा इन्होंने एक नया काम शुरू कर दिया। इन सभी कामों के अलावा डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल शुरू किया, यह जानवरों को पालतू बनाना शुरू कर दिए। तो सबसे पहले जानवरों को किस युग में पालतू बनाया गया? मीजोलिथिक एज में पालतू बनाया गया, मध्य पाषाण काल में पालतू बनाया गया। द फर्स्ट पेट, पहला पालतू बनाया गया पशु क्या था? डॉग, कुत्ता था। फर्स्ट पेट वाज डॉग, पहला पालतू बनाया गया पशु कुत्ता था। The first pet in India, Bharat में पहला पालतू बनाया गया पशु क्या था? अगर इंडिया में आ जाए तो आंसर क्या हो जाएगा? गोट। वर्ल्ड की अगर मान लीजिए इंडिया और वर्ल्ड नहीं लिखा हुआ है तब तो आंसर डॉग हो जाएगा। अगर डायरेक्ट प्रश्न आ रहा है फर्स्ट पेट, पहला पालतू बनाया गया पशु, ठीक, पहला पालतू बनाया गया पशु क्या है? डॉग है, ठीक। और first pet in India, Bharat में पहली बार किसको पालतू बनाया गया? कोई जीव जो पालतू बनाया गया तो वह था गोट, बकरी को पालतू बनाया गया। इन दोनों में अंतर समझे रहिएगा। ये मेसोलिथिक एज की अगर हम बात करें, its first symptom was obtained by C L Carlile. इसके पहले अवशेष सीएल कार्लाइल द्वारा विंध्यन एरिया से प्राप्त किए गए, विंध्यन क्षेत्र से प्राप्त किए गए। दैट इज माइक्रोलिथिक टूल्स, ये जो है लघु पाषाण उपकरण थे, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि ये जो है मेसोलिथिक टूल्स, लघु पाषाण उपकरण जो है यहां से मिले, मेसोलिथिक टूल्स जिसको हम माइक्रोलिथिक टूल्स भी कहते हैं। This is belongs to Holocene or current era. Human of this age start agriculture. आगे चल करके मानव ने कृषि की शुरुआत किया और जैसे ही कृषि की शुरुआत हुई वैसे ही नियोलिथिक एज आ गया। जैसे ही आग की खोज हुई तो आग की खोज कहां हुई? अपर पैलियोलिथिक में। जैसे ही आग की खोज हुई मेसोलिथिक आ गया, और जैसे ही एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ वैसे ही नियोलिथिक कल्चर आ गया। मेसोलिथिक में कई सारे टूल्स मिले हुए हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ के टूल्स कहां कहां से मिले हुए हैं, बागूर, भीलवाड़ा राजस्थान से, तिलवारा बाड़मेर राजस्थान से, लंघनाज गुजरात से, संगनकल्लू वेल्लारी कर्नाटक से, आदमगढ़ मध्य प्रदेश से, सराय नाहर राय महदहा दमदमा उत्तर प्रदेश से, कुचाई उड़ीसा से और बीरभानपुर वेस्ट बंगाल से इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि इसके साक्ष्य कहां कहां से मिले हुए हैं, टूल्स कहां कहां से मिले हुए हैं। बागोर, तिलवारा, रंग, लंघनाज, संगनकल्लू, आदमगढ़, सराय नाहर राय, महदहा, दमदमा, कुचाई, बीरभानपुर, इन सभी जगहों से इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। आते हैं, ये तमाम सारी चीजें करने शुरू कर दिए, बोट वगैरह बनाना शुरू कर दिए और साथ ही इन्होंने एक नया चीज बनाया, that is bow and arrow, तीर और धनुष बनाया इन्होंने। बड़े बड़े जो है धनुष और तीर बनाने शुरू किए और समुद्रों में यात्राएं करना शुरू कर दिया। नाट इन्होंने बनाई, बोट बनाई और कई सारे जगहों पर ये फैलते चले गए। तो तमाम सारे आइलैंड्स में ये फैलते चले गए। कौन से एज में आइलैंड्स में फैलते चले गए? मीजोलिथिक एज में आइलैंड्स की तरफ भी ये बढ़ते चले गए। समझ में आया कि नहीं आया? आते हैं, बात करते हैं मीजोलिथिक एज में बागोर और आदमगढ़, यहां से सबसे पहली बार पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। दो जगहों से, बागोर से और आदमगढ़ से। First identification of animal husbandry is obtained from Bagor. ठीक, बागोर से स्टोन टूल्स भी मिला हुआ है, तमाम सारे जो है पत्थरों के उपकरण बनाने की फैक्ट्री मिली हुई है, तो ये भी ध्यान में रखे रहिएगा। बागोर से स्टोन टूल्स की फैक्ट्री भी मिली हुई है। From Mahadaha dual burial is obtain. Mahadaha से युगल शवाधान मिला हुआ है, जिसको कहा जाता है फर्स्ट आइडेंटिफिकेशन ऑफ सती। सती प्रथा का सबसे पहला साक्ष्य कहा जाता है। महदहा से डुअल बरेल मिला हुआ है, which is first identification of sati, जो सती प्रथा का सबसे पहला साक्ष्य है। आते हैं भीम बेटका की बात करते हैं। भीम महाभारत काल के एक बड़े पात्र कहा जाता है भीम बैठका, यानी sitting place of Bhim of Mahabharat. Mahabharat के भीम के बैठने का स्थल Bhim Baitka. It is located in Raisen district of Madhya Pradesh. ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है and it is UNESCO world heritage site in 2002। इसे 2003 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया है। यूनेस्को का विरासत स्थल इसे घोषित किया गया है। खास बात और दिमाग में रखे रहिएगा, यहां से जो रॉक शेल्टर हैं, जो शैलाश्रय मिले हुए हैं, उनकी खोज वी एस वाकनकर महोदय ने 1957 में किया था।
किसने किया था? वी एस वाकणकर महोदय ने। कब किया था? 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा, कई बार ये पूछा जाता है। यहां से कई सारे जो है पेंटिंग्स मिली हुई हैं, बहुत सारी पेंटिंग्स मिली हुई हैं अलग-अलग प्रकार की। टोटल 760 रॉक शेल्टर्स मिले हुए हैं, 760 शैलाश्रय हैं, जिसमें से 500 में चित्र मिले हुए हैं, जिसमें से 500 ऐसे हैं रॉक शेल्टर्स जिनमें से पेंटिंग मिली हुई हैं। खास बात समझिएगा, जैसे रेड बाइसन ये अटैक कर रहा है ह्यूमन के ऊपर, इसको जो है दिखाया गया है। यहाँ पर इसके जस्ट राइट में सन को दिखाया गया और लोग भाग रहे हैं यहाँ पर छोटे-छोटे, तो इनको दिखाया गया किस तरीके से चीजें हैं। लोग समूह में डांसिंग कर रहे हैं, ये दिखाया गया है। जानवरों को दिखाया गया अलग-अलग, बहुत सारी पेंटिंग्स यहाँ पर मिली हुई हैं। ऐसे जो है रॉक शेल्टर्स इनके जो है चट्टानों के नीचे ये पेंटिंग बनी हुई है, ठीक है। ऐसे जैसे अब देखिए समूह में ये जो है शिकार करने के लिए जा रहे हैं लोग, तो जानवरों का प्रयोग यहाँ पर दिखाया गया, अलग-अलग जानवरों को यहाँ पर बनाया गया है कि इन जानवरों पर बैठ करके शिकार करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर देख लीजिए। जैसे अगर हम बात करें तो घोड़े का जो साक्ष्य है वह भीमबेटका से पिक्टोरिक फॉर्म में मिला हुआ है इस तरीके से। आप देखिए घोड़े का साक्ष्य जो है पिक्चर के फॉर्म में मिला हुआ है। तो जो बहुत सारे जो हिस्टोरियंस ये बोलते हैं ना कि हॉर्स इंडिया में नहीं था, तो हॉर्स थे, ठीक है। जैसा कि भीमबेटका की गुफाओं पे बने हुए चित्रों से आप देख सकते हैं कि हॉर्स थे। क्लियर है? तो ये जो है स्पष्ट रूप से आपको समझ में आ रहा होगा। इसके अलावा स्टैग, बारहसिंघा, ठीक है, बुल, काऊ, इन सब के बारे में भी इनको जानकारी थी। इन सब के जानवरों का भी ये प्रयोग करते थे। इनके बारे में जो है इन्होंने पिक्चर बनाए हुए हैं जिससे इन सब के बारे में जानकारी मिलती है। हालांकि अभी तक जो है चैरियट वगैरह नहीं मिला हुआ था, लेकिन सिनौली से चैरियट भी मिल गया है। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा कि बहुत इंपॉर्टेंट खोज सिनौली को क्यों कहा जा रहा है। क्लियर है? लाइक और शेयर फटाफट फटाफट करते रहिए गाइज। एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग फीचर मिला हुआ है mammoth. It is a ancestor of elephant, यह हाथी का पूर्वज है मैमथ। इसका जो है पिक्चर मिला हुआ है भीमबेटका से। मैमथ का चित्र जैसे ही आप भीमबेटका में एंट्री करेंगे, एंट्री गेट के पास में ही एक रॉक शेल्टर है अपर साइड में, वहां मैमथ का चित्र बना हुआ है। तो अपर साइड में रॉक शेल्टर पर जो है मैमथ का चित्र बना हुआ है। आते हैं नियोलिथिक एज की बात करते हैं, नवपाषाण काल की। ये टर्म समझ में आ रहा है कि नहीं? कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट कमेंट करें गाइस। ये मेसोलिथिक पीरियड क्लियर हुआ कि नहीं? मध्य पाषाण काल समझ में आया कि नहीं?
फटाफट फटाफट कमेंट करें गाइस, ये मध्य पाषाण काल क्लियर हुआ कि नहीं? Now come to the Neolithic age, नव पाषाण काल की बात करते हैं। नियोलिथिक एज, नव पाषाण काल। The term given by John Lubbock, यह शब्द किसने दिया है? जॉन लुबॉक ने दिया है। This term was given by John Lubbock, यह शब्द जो है जॉन लुबॉक द्वारा दिया गया। H C Masurie obtained first Neolithic tools from Tons River Valley in 1860. नौपाषाण काल के सबसे पहले उपकरण 1860 में एच सी मसूरिये ने प्राप्त किए टोन्स नदी घाटी से। In this age human are food producer, इस युग में मानव खाद्य उत्पादक हो गया। In this age humans are food producer, इस युग में मानव खाद्य उत्पादक हो गया। Hut and terracotta pottery constructor, झोपड़ियों और मिट्टी के बर्तन बनाने वाला हो गया। Use microlithic tools and discovered wheel, इसने लघु पाषाण उपकरणों का प्रयोग किया, साथ ही इसने पहिए का भी आविष्कार किया। तो नियोलिथिक काल में मानव एग्रीकल्चर को बड़े पैमाने पर कर रहा है, साथ ही झोपड़ियां बना रहा है, टेराकोटा की पॉटरी बना रहा है, मिट्टी के बर्तन बना रहा है, व्हील बना रहा है, पहिए बना रहा है। तो ये सब चीज जो है ध्यान में रखे रहिएगा। नियोलिथिक रिवॉल्यूशन एक टर्म है, नवपाषाणिक क्रांति। This term was firstly used by V Gordon Childe. This term was coined by V Gordon Childe. Gordon Childe ने इस शब्द को सबसे पहले दिया 1932 में। कब दिया? 1932 में। उन्होंने किताब लिखी मैन मेक्स हिमसेल्फ, इसी में उन्होंने नियोलिथिक टाइम पीरियड को बताया, नियोलिथिक रिवॉल्यूशन, और इसका टाइम पीरियड उन्होंने बताया 8000 से लेकर के 10000 बीसी तक का, जो कि गार्डन चाइल्ड ने बताया हुआ है। और ये टर्म मैन मेक्स हिमसेल्फ एक किताब है गार्डन चाइल्ड द्वारा लिखी गई, इसी में उन्होंने नियोलिथिक रिवॉल्यूशन टर्म का इस्तेमाल किया, नवपाषाणिक क्रांति शब्द का इस्तेमाल किया हुआ है। आते हैं एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन की बात करते, कृषि में क्रांति कैसे हुई। सबसे पहली चीज समझिए, फार्मिंग डेवलप हुआ अलग-अलग पार्ट में, अलग-अलग टाइम में, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। क्लियर? रवि कुमार जी बिल्कुल, बगैर अपीयर हुए इतना डिटेल में कैसे बताया जा सकता है आपको? क्लियर है? आ जाइए इधर। बाकी कुछ प्रश्न चुभते हैं क्योंकि जब आप सफलता के बेहद करीब होकर के वापस होते हैं ना, तो उन जख्मों को न कुरेदें बेहतर है।
ठीक है, आ जाइए यहां पर। कुछ प्रश्न आप लोगों को समझने चाहिए कि कुछ प्रश्न नहीं पूछे जाएं तो बेहतर रहते हैं। आ जाइए यहां पर, आइए। फार्मिंग या जो है इंडिपेंडेंटली डेवलप हुए different part of the world, विश्व के अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग तरीके से ये डेवलप हुए। दूसरा चीज, क्लाइमेट चेंज के कारण क्यों डेवलप हुए अलग-अलग तरीके से, जलवायु परिवर्तन के कारण। ये एसर्शन एंड रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन है, important point assertion and reasoning में आ सकता है ये। ठीक, इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि जो शुरुआती दौर में इन्होंने एग्रीकल्चर प्रैक्टिस में लिया, that is known as slash and burn, it is also known as jhum cultivation. इसे हम झूम कृषि भी कहते हैं, झूम कल्टीवेशन, झूम कृषि भी कहते हैं। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। काटो जलाओ, इन्होंने क्या किया, जंगलों को काटा, जमीन उपजाऊ जब तक रही खेती किया, फिर दोबारा जंगलों को काटा, जलाया, जमीन निकाली, खेती किया। स्लैश एंड बर्न टाइप का जो है इन्होंने कल्टीवेशन किया, यानी कट किया ट्रीज को, बर्न किया, फील्ड को क्लियर किया और वहां पर कल्टीवेशन किया। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग जगहों पर एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ है। माना जाता है कि सबसे पहले मिडिल ईस्ट में स्टार्ट हुआ 8000 बीसीई में, 8000 ईसा पूर्व में। मध्य पूर्व में स्टार्ट हुआ, देन इंडिया में 7000 बीसीई में, 7000 ईसा पूर्व में इंडिया में स्टार्ट हुआ। देन माना जाता है कि सेंट्रल अमेरिका में स्टार्ट हुआ 6500 बीसीई में, मध्य अमेरिका में। तब चाइना में स्टार्ट हुआ 6000 बीसीई में, और साउथ ईस्ट एशिया में 5000 बीसीई में एग्रीकल्चर के प्रिमिटिव सिम्टम मिलते हैं एज पर टुडे नॉलेज। आज के ज्ञान के अनुरूप की अगर हम बात करें, एज पर कंटेम्परेरी नॉलेज, हाँ, टिल टुडे, समकालीन ज्ञान के आधार पर अगर हम बात करें आज तक के, तो जो है ये हमें टाइम पीरियड मिलता है कि इन इन टाइम पीरियड पर इन इन जगहों पर एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। ठीक है, यानी आज से 9000 साल पहले भारत में एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। 7000 बीसी का मतलब क्या हो गया, 9000 ईयर एगो, क्योंकि 2000 में हम चल रहे, तो आज से 9000 साल पहले भारत में एग्रीकल्चर की स्टार्टिंग हुई है। और ये क्वेश्चन आपके सीएससी में आ चुका है, सीएपीएफ में आ चुका है, इसके अलावा यूपीपीएससी में आ चुका है, साथ ही ये क्वेश्चन bpsc में आ चुका है। इतनी जगहों पर सेम क्वेश्चन पूछा गया है और हर बार कभी 7000 बीसी दिया हुआ है, कभी 9000 ईयर एगो दिया हुआ है, तो दोनों तरीके से प्रश्न पूछा गया है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। Now come to the Neolithic age की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में दो जगहें हैं, एक है बुर्जा होम, एक है गुफकराल। जम्मू कश्मीर में स्थित है। जम्मू कश्मीर में यहां से डुअल बरल मिले हुए हैं, युगल समाधान मिले हुए हैं, जिसमें dog is buried with their master, कुत्ते को उसके मालिक के साथ दफनाया गया है। यहां से बहुत सारे जो है पिट हाउसेस मिले हुए हैं, बंकर मिले हुए हैं। बंकर यानी पिट हाउसेस, गर्त आवास, पिट हाउसेस यानी गर्त आवास मिले हुए हैं। यहां पर बहुत सारे जो है गर्त आवास बने हुए हैं। गर्त आवास का मतलब समझिए ऐसा कि गड्ढों में ये लोग घर बना करके रहा करते थे, जमीन की खुदाई करके ये बंकर बना करके रहा करते थे। पिट हाउसेस मिले हुए हैं इन सभी जगहों से। एक खास बात समझिए, कोल्डिहवा प्रयागराज उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहां से दुनिया के सबसे पहले राइस क्रॉपिंग के सिम्टम मिले हुए हैं, which is located on the bank of river Bolan, Belan नदी के किनारे स्थित है, not below, Belan, which is located on the bank of river Belan, Belan नदी के किनारे स्थित है। बेलन नदी के किनारे स्थित कोल्डिहवा से सब दुनिया में सबसे पहले चावल की खेती के साक्ष्य मिलते हैं। और ओराइजा सैटाइवा जो स्पीसीज यहां पर उगाई गई थी उसका साइंटिफिक नेम क्या है? ओराइजा सैटाइवा है। चुपानी मांडो ये दुनिया में सबसे पहले यहां पर पॉटरी के अवशेष, चुपानी मांडो ये प्रयागराज उत्तर प्रदेश में स्थित है। चुपानी मांडो यहां पर दुनिया के सबसे पहले प्राचीनतम बर्तन बनाए जाने का उल्लेख मिलता है। यानी दुनिया में सबसे पहले चावल की खेती कहां शुरू हुई? इंडिया में। दुनिया में सबसे पहले बर्तनों में खाना खाना किसने शुरू किया? इंडियंस ने। ठीक है, तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा, ये सब प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। क्लियर है? आते हैं फिर मानव ने क्या किया? मेटलर्जी खोजी। Copper was the first metal used by man. मानव द्वारा पहला प्रयोग में लाया गया धातु क्या था? कॉपर था, तांबा था। और इसके जो है तमाम सारे अवशेष मिलने लगे। कोयले का प्रयोग करना शुरू कर दिया मानव ने, यानी फासिल फ्यूल्स वगैरह की जानकारी हो गई, फ्यूल्स, फासिल फ्यूल्स, इन सब की जानकारी हो गई। और इस तरीके से इन्होंने घर जो है अपने आवासों को बाउंड्री बनाना शुरू कर दिया, वॉच टावर बनने लगे थे, इस तरीके के साक्ष्य मिलने लगे।
ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें नियोलिथिक के सिम्टम कहां कहां से मिले हुए हैं, चिरांद, छपरा बिहार, सोहगौरा गोरखपुर उत्तर प्रदेश, बारूडी सिंहभूमि झारखंड, नेवासा महाराष्ट्र, किलीगुल मोहम्मद क्वेटा पाकिस्तान, मेहरगढ़ बलूचिस्तान पाकिस्तान, एलचुरु, ठीक है, प्रकाशम आंध्र प्रदेश, इतने जगहों से इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। तो ये सभी प्लेसेस याद रखे रहिएगा। क्लियर है? तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा कि कहां कहां से ये साक्ष्य मिले हुए हैं। क्लियर? ये तमाम सारे जो है बर्तन और जो है चाक मिट्टी के बनाने हुए जो तमाम सारे बर्तन, स्टोन टूल्स, यहां पर आप देखिए पत्थर का जो उपकरण मिला हुआ है बेहद धार, इसमें बहुत शार्प एज बनी हुई है। जो ब्लेड वगैरह मिले हुए हैं ना उसमें धार बहुत ज्यादा है। आप समझिए जो ब्लेड मिली हुई है सेवन ओ क्लॉक से ज्यादा तीक्ष्ण धार है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान में रखिए। कभी भी मीडियम का कोई महत्व नहीं होता है, आपके इलेबोरेशन और जो राइटिंग स्किल है उस पर डिपेंड करता है। मीडियम कभी महत्व नहीं रखता है आपके इलेबोरेशन और राइटिंग स्किल पर। अगर आपने डीप में पढ़ाई किया है तो मीडियम कहीं मैटर नहीं करता है। बस समस्या क्या होती है कि आप लोग बेसिक लेवल पर पढ़ लेते हैं चैप्टर को, लगता है कि हो गया, बहुत डीप में जाना पड़ता है, हर एक पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। इसलिए मैंने कहा कि आपको बेहद डीप में ज्ञान होना चाहिए सारी चीजों का। तो बेहद डीप में जानने के लिए, हर एक चैप्टर को बेहद डीप में upsc लेवल का पढ़ने के लिए आप हमारे कोर्स को जरूर परचेज कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे एडमिशन हो चुके हैं। जल्द ही हम इस कोर्स को 15-20 दिन के अंदर अंदर, 10 दिन के अंदर अंदर हम कोशिश करेंगे कि इस कोर्स को बंद कर दें, क्योंकि एडमिशन बहुत हो रहे हैं। तो जैसे ही एक लिमिट तक पहुंच जाएगा कि नहीं अब नहीं, तो हम इस कोर्स को क्लोज भी करेंगे। सो फटाफट फटाफट आप लोग एडमिशन जरूर ले लीजिए गाइस, सीट फुल हो जाए इससे पहले एडमिशन जरूर ले लीजिए। ठीक है, तो एडमिशन लेना आप लोगों के लिए मस्ट है। बेहद डीप में मैं पढ़ा रहा हूं, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आज तक आप लोगों ने stone age इस तरीके से कभी नहीं पढ़ा होगा, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आपके सभी प्रश्नों का समाधान होगा यहां पर। कोर्स में एडमिशन जरूर ले लीजिए आप लोग, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करें तो मानव ने बार्ली उगाना शुरू कर दिया, वीट उगाना शुरू कर दिया, तो जौ और गेहूं के साक्ष्य मिलने लगे मेहरगढ़ से। मेहरगढ़ से पत्थर के उपकरण मिले हुए हैं, सब पत्थर है, इसको लोहा नहीं समझ लीजिएगा, पत्थर के उपकरण बने हुए हैं सब, पत्थर के हथौड़े, पत्थर के जो है तमाम सारे उपकरण, यहाँ पर सील बट्टे और तमाम सारे अनाज जो है इस तरीके से मिलने शुरू हो गए, चूल्हे चौके मिलने शुरू हो गए, इस तरीके से चीजें मिलनी शुरू हो गई। तो first crop cultivated by humans, मानव द्वारा पहली उगाई गई फसल कौन सी है? First crop cultivated by humans, मानव द्वारा पहली उगाई गई फसल क्या है? बार्ली है, जौ। ठीक, first crop cultivate used by humans, मानव द्वारा पहली प्रयोग में लाई गई फसल क्या थी? ठीक, फॉरेस्ट व्हीट, जंगली गेहूँ। ठीक है, जंगली गेहूँ। और पहली जो कल्टीवेटेड क्रॉप्स है वो क्या है? बार्ली है, जौ है। तो दोनों में अंतर दिमाग में रखे रहिएगा। फर्स्ट यूज्ड फॉरेस्ट व्हीट, जंगलों में उगे हुए स्वतः उगाए गेहूँ को इन्होंने जो है प्रयोग करना शुरू किया। और घास हमारे जीवन का, ये जो जितने भी जो हमारे क्रॉप्स हैं वो सब क्या हैं? टाइप ऑफ ग्रास हैं, घास के प्रकार हैं। तो घास हमारे जीवन का सबसे प्रमुख हिस्सा बनता चला गया, इसलिए इसको नियोलिथिक रिवोल्यूशन कहा गया, नवपाषाणिक क्रांति कहा गया। इसमें किया क्या? डोमेस्टिकेशन स्टार्ट है, फूड प्रोडक्शन शुरू कर दिया हमने, खेती करना शुरू किया। ठीक है, पॉलिश्ड स्टोन टूल्स, बेहद तीक्ष्ण धार वाले आप स्टोन टूल्स देख रहे हैं यहां पर, बेहद तरासे गए पत्थर के उपकरण आप देख रहे हैं, इतनी शाइनिंग है इनमें, आज तक शाइनिंग बनी हुई है। बेहद तीक्ष्ण धार वाले स्टोन टूल्स हैं। ठीक, इसके अलावा डिवीजन ऑफ लेबर है सिक्स के बेस पर। आप देखिए कि सिक्स के बेस पर जो है डिवीजन ऑफ लेबर स्टार्ट हो गया है, महिलाएँ घर का काम करना शुरू कर दी हैं। ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा, division of labour based on sex start हो गया है, पॉटरी मेकिंग स्टार्ट हो गई है, बर्तन बनने शुरू हो गए हैं, यहां पर आप देख सकते हैं। और हंटिंग और साथ ही जो है फूड गैदरिंग, ये सब स्टार्ट है। देखिए शिकार के लिए जा रहे हैं। और यहां पर फर्स्ट पेट डॉग को दिखाया गया। इसके अलावा पिग, गोट, बफेलो, ये सभी जो है डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हो गया, इन सब का डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हो गया, शुरू हो गया। यहां तक की कहानी समझ में आई कि नहीं आई नियोलिथिक रिवोल्यूशन की कहानी? आप देखिए कि कैसे जो है एग्रीकल्चर शुरू होता है। यहां पर माना जाता है कि मध्य एशिया में जो है शुरू हुआ, साउथ वेस्ट एशिया में, और फिर यहां से पूरी दुनिया में एग्रीकल्चर फैलता चला गया अलग अलग जगहों पर। जैसे यहां पर अलग टाइम पर, यहां पर अलग टाइम पर, यहां पर अलग टाइम पर, इस वाले एरिया में अलग टाइम पर, यहां पर अलग टाइम पर, यहां पर अलग टाइम पर, और यहां पर अलग टाइम पर जो है अलग अलग टाइम पीरियड में एग्रीकल्चर डेवलप हुआ, जैसा मैंने आपको दिखाया था। उसी को मैंने आपको यहाँ पर जो टाइम पीरियड लिखा हुआ था उसी को मैंने यहाँ पर आपको मैप से दिखाया है ताकि आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाए। अब एक सवाल आप लोगों से, why is the Neolithic revolution a turning point in human history?
जल्दी से कमेंट करिए गाइस कि जो नवपाषाणिक क्रांति है इसे मानव के इतिहास का टर्निंग पॉइंट क्यों कहते हैं, एक बिंदु क्यों कहते हैं, टर्निंग पॉइंट क्यों कहते हैं। कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट कमेंट करिए गाइस, कमेंट फास्ट। नहीं, लोगों के बोलने पर मत जाइए रवि कुमार जी। मीडियम को आप, मीडियम सिर्फ अभिव्यक्ति का माध्यम है, आप किसमें अपने आप को बेहतर ढंग से रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, हर मीडियम से सिलेक्शन होता है। बस समस्या हिंदी मीडियम वालों के साथ क्या है, वो हिंदी के रहे नहीं, वो इंग्लिश लिख करके आते हैं, एसएमएस और व्हाट्सएप वाली लैंग्वेज लिख करके आते हैं, एसएमएस और व्हाट्सएप की लैंग्वेज लिख करके आएंगे, जाहिर सी बात है कि नंबर नहीं मिलेगा। वो upsc का एग्जाम है, ठीक है। upsc और स्टेट पीसीएस के एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो वहां पर नंबर उठाने के लिए आपको अपने स्पेसिफिक मीडियम में बेहतर प्रदर्शन करना होगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि वहां एसएमएस और व्हाट्सएप वाली लैंग्वेज नहीं चलती है। क्लियर है? फटाफट फटाफट कमेंट करिए, समझिए क्यों टर्निंग पॉइंट है। क्योंकि जब मानव ने जमीन पर हल से जो पहली रेखा खींची कृषि के लिए, तो वह जमीन पर कोई रेखा नहीं थी, लाइन नहीं थी, एग्रीकल्चर की स्टार्टिंग नहीं थी, सिर्फ नोमैडिक लाइफ और सेटलमेंट लाइफ के, सेटल्ड लाइफ के बीच में एक लाइन हो गई। नोमैडिक लाइफ खत्म हो गई, हमारा घुमंतु जीवन खत्म हो गया, सेटल्ड लाइफ स्टार्ट हो गई। दूसरी चीज, यह हमारे घुमंतु जीवन और स्थायी जीवन के बीच में एक रेखा थी। It's a line between the food gatherer and food producer. खाद्य संग्राहक से हम खाद्य उत्पादक बन गए, ठीक है। वी स्टार्टेड ट्रेड, हमने व्यापार वाणिज्य शुरू कर दिया, and we started tour and travelling, हमने घूमना शुरू कर दिया क्योंकि व्हील डिस्कवर हो गया, पहिया बन गया। एक और चीज, we constructed the terracotta pottery, हमने मिट्टी के बर्तन बनाए। Therefore it is a turning point in human history, इसीलिए यह टर्निंग पॉइंट है। दिमाग में समझ में आया कि नहीं? अब देखिए कौन कौन सी जगहों पर क्या क्या खोज उत्पादित किया गया। अफ्रीका के नील नदी घाटी में वीट और बार्ली, गेहूं और जौ नील नदी की घाटी में। चाइना में वांगहो यानी येलो रिवर में, वैली में मिलेट और राइस उगाए गए।
मैक्सिको और सेंट्रल अमेरिका में कॉर्न, बीन्स और स्क्वैश उगाए गए। पेरू में टोमेटोज, स्वीट पोटैटो और इसके अलावा व्हाइट पोटैटो ये उगाए गए। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा, क्लियर। तो अलग-अलग जगहों पर, जैसे अफ्रीका में गेहूं और जौ उगाए गए, चाइना में यह मिलेट उगाया गया, राइस इंडिया में उगाया गया, साथ ही राइस जो है आगे चल करके चाइना में भी उगा। मैक्सिको में कॉर्न, बीन्स और स्क्वैश उगाए गए, पेरू में टोमेटो, स्वीट पोटैटो और साथ ही जो है व्हाइट पोटैटो उगाया गया। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा कि कौन से देश में सबसे पहले क्या उगाया गया। ये अर्ली सेटल्ड कम्युनिटी द्वारा जो उगाए गई फसलें हैं उनको यहां पर आपको बताया गया। साथ ही अगर हम बात करें कैटल हयक, कैटल हयक ये जो है अगर हम देखें तो ये पिक्स आपको टाइम्स बुक लिमिटेड लंदन के द्वारा जो है आपको स्पष्ट रूप में दिखाया जा रहा है। वहां से ये साभार लिया गया है, टाइम्स बुक लंदन से साभार लेकर के ये पिक्स दिखाया गया, क्योंकि कैटल हयाक का पिक्स जो है कहीं पर मिल नहीं रहा था, तो वहां से साभार लिया गया ये पिक्स जो है उनके माध्यम से लेकर के ये पिक्स आपको दिखाया जा रहा है, कैटल हयाक का, का जो है पिक्स, ठीक है। तो कैटल हयाक ये जो है दुनिया की सबसे प्राचीन बस्ती मानी जाती है। कैटल हयाक, ठीक, कहाँ स्थित है? मॉडर्न तुर्की में, और यहां से 6000 लोगों के रहने के साक्ष्य मिलते हैं, यानी first settled community obtained from in 8000 BC, 8000 ईसा पूर्व में ये कहां से मिले हुए हैं? कैटल हयाक से मिले हुए हैं। कैटल हयाक कहां है? ये मॉडर्न तुर्की में है, आधुनिक तुर्की में है, ठीक। गूगल से साभार लेकर के ये पिक्स आपको बताए गए हैं। यहां पर अगर हम देखें अर्ली सेटल्ड कम्युनिटी के जो लोग थे, इनमें 12 कल्टीवेटेड क्रॉप्स के बारे में इनको जानकारी थी, डिवीजन ऑफ लेबर था, इंगेज थे ये ट्रेड में, ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन था और स्मॉल मिलिट्री भी इन्होंने बनानी शुरू कर दी थी। जैसा कि ये जो ऑब्सिडियन डैगर मिला हुआ है, खंजर मिला हुआ है, पत्थर का बना हुआ है, इससे पता चलता है कि इन्होंने अब हथियार युद्ध के लिए बनाने शुरू कर दिए, मार करना शुरू कर दिया, वार करना शुरू कर दिया। समझ में आ रहा है कि नहीं? Comment fast. तो इन्होंने वार करना शुरू किया। ये अर्ली सेटल्ड कम्युनिटी के जो तमाम सारी चीजें हैं वह यहां पर स्पष्ट रूप में आपको दिख रही हो। आते हैं नियोलिथिक कल्चर के जो तमाम सारे प्लेसेस है, जैसे बुर्जा होम यहां पर स्थित है, आप देख सकते हैं। इधर सराय खोला है, यहां पर आपका जो है इधर की तरफ बारूजी है, ठीक, दाऊजेली हेजिंग है। तो तमाम सारे प्लेसेस आपको यहां पर मैप में दिखाई दे रहे हैं, इनको आप देख सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें महगरा, ये जो है बेलन नदी के किनारे स्थित है। यहां से रीड और बाम्बू के इंप्रेशन मिले हुए हैं, तमाम सारे बेंत और बाम्बू के जो है इंप्रेशन मिले हुए हैं यहाँ पर। रायचूर दोआब, शोरापुर दोआब से जो है तमाम सारी साइटें मिली हुई हैं, जैसे उत्तनूर, पल्लवाई, कोडेकल, वातागल, इन सभी जगहों से राख के टीले मिले हुए हैं। कुछ जगहों से ऐश मॉन्ड मिला हुआ है, जहां पर पशुओं को बांधा जाता था वहां पर बेड़ा बाड़ा बनाया जाता था, ऐसे जो है बाड़ा बना करके इनमें पशुओं को बांधा जाता था। तो जब इनका डंक वगैरह यहां पर बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाता था तो क्या करते थे, खरपतवार रख करके एक जगह पर जला देते थे। तो ये जो है राख के रूप में इकट्ठा हो जाती थी, राख के टीले, ऐश माउंड इनको कहा गया, राख के टीले, ऐश माउंट्स। इसके अलावा दाउजेली हेडिंग त्रिपुरा आसाम में, हल्लूर आंध्र प्रदेश में, पय्यमपल्ली आंध्र प्रदेश में, चिरांद बिहार में है, यहां से बोन टूल्स भी मिले हुए हैं। तो नियोलिथिक बोन टूल्स कहां से मिले हुए हैं? चिरांद बिहार में, यहां से नियोलिथिक बोन टूल्स भी मिले हुए हैं। नौपाषाणिक जो है हड्डी के उपकरणों की बहुतायत मिली हुई है। तो तमाम सारी जगहों पर ये समझ में आया कि नहीं आया? Now come to the chalcolithic age, ताम्र पाषाण की बात करते हैं। द टर्म चाल्कोलिथिक, ताम्र पाषाण शब्द, द टर्म चाल्कोलिथिक, ताम्र पाषाणिक शब्द is a combination of two words, दो शब्दों के योग से बना हुआ, चाल्को एंड लिथिक, ठीक, which was derived from Greek word, जो एक ग्रीक भाषा के शब्द कैल्कोस एंड लिथिक से बना हुआ है, which means copper and stone age, जिसका अर्थ होता है तांबा और पत्थर का युग, ठीक, कैल्कोस एंड लिथिक। लेकिन UPSC इसके लैटिन नाम को भी पूछता है और यूपीपीएससी भी और बिहार पीसीएस भी, तीनों इसके लैटिन नाम को भी पूछते हैं। एनियोलिथिक या एनियोलिथिक, जो लैटिन वर्ड है एनियस, कॉपर के लिए इससे डिराइव किया गया है, तो लैटिन डेरिवेशन को भी पूछा जाता है, एनियोलिथिक या एनियोलिथिक। क्लियर? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? तो बिल्कुल आप नेहा जी प्रिपरेशन को शुरू कर सकती हैं। आपको समझ में आ गया होगा कि बेहद ऑथेंटिक मटेरियल है, बेहद डिटेल में मैं करा रहा हूं। यहां पर इतना डिटेल अभी तक आप लोगों ने कभी नहीं किया होगा, तो बेहद डिटेल में हर एक चैप्टर को बहुत डिटेल में कराया जाएगा ताकि आपके UPSC की तैयारी बेहद आसानी से हो सके, तो UPSC के प्रश्नों को उत्तर देना आपके लिए संभव हो सके, इसलिए बहुत डिटेल में कराया जाएगा। So don't bother about details guys, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि बेहद डिटेल में हर एक पॉइंट को लेकर के हम चल रहे हैं। यहां पर एक खास बात समझिएगा कि ये जो है ऐसा आर्कियोलॉजिकल पीरियड है जहां पर जो है नियोलिथिक का ही हिस्सा माना जाता है, लेकिन ये जो है ब्रोंज एज के पैरेलल तक चलता रहा। नियोलिथिक से लेकर के ब्रोंज एज तक इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। नौ पाषाण काल से लेकर के कांस्य युग तक इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। ठीक, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। जैसे अगर हम बात करें जो चालकोलिथिक एज है, it is also known as pre Harappan culture, इसे पूर्व हड़प्पा काल भी कहते हैं। प्री हड़प्पन कल्चर, पूर्व हड़प्पा का इन संस्कृति भी कहते हैं। ठीक, copper is the first metal used by man, तांबा पहली धातु है जिसका प्रयोग मानवों ने किया है। और ये जो है आपको दिखाए जा रहे हैं सिनौली से प्राप्त जो तमाम सारे जो उपकरण मिले हुए हैं वो आपको दिखाए जा रहे हैं। बहुत चर्चा में है ये उपकरण, इसलिए इसको आपको दिखा रहे हैं। जो कॉपर के वहां से टूल्स मिले हुए हैं वो, इसके अलावा कॉपर का चैरियट मिला हुआ है, वहां से, वहां से कॉपर चैरियट मिला हुआ है। और ये बताता है कि ये सभ्यता जो है वह parallel to the Indus civilization थी। यानी जो मैंने यहां पर आपको बताया ये नियोलिथिक से लेकर के ब्रोंज एज तक है, समझ रहे हैं? तो कांस्य युगीन यानी हड़प्पा सभ्यता के पैरेलल ये है, नियोलिथिक से लगाए, नौ पाषाण से लगाए, यह जो है सभ्यता कहां तक पैरेलल आ रही है, तो ब्रोंज एज तक आ रही है। ये जो तमाम सारे उपकरण वगैरह मिले हुए हैं, और बेहद इतने धारदार उपकरण कभी भारत में नहीं मिले हुए थे, कभी भी भारत में इतने धारदार उपकरण नहीं मिले हुए थे, इतने धारदार टूल्स भारत में कभी नहीं मिले हुए थे जो सिनौली से प्राप्त हुए। यहां पर इसको जो है पूरे के पूरे टाइम पीरियड को अलग-अलग कल्चर में बांटा जाता है। नियोलिथिक सॉरी चालकोलिथिक की अगर हम बात करें, ताम्रपाषाणिक की बात करें, तो it is divided into following culture, इसे निम्नलिखित संस्कृतियों में बांटा जाता है। पहला है आहार कल्चर, आहार संस्कृति। फर्स्ट वन इज आहार कल्चर, आहार संस्कृति, 2800 से 1500 बीसी तक रहा। कायथा कल्चर, कायथा संस्कृति, ये 2450 से 1700 बीसी तक का टाइम पीरियड रहा। सवालदा कल्चर 2300 से 2000 बीसी तक रहा। सबका टाइम पीरियड नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इनका, ठीक है। प्रभास कल्चर ये 2000 बीसी से लेकर के 1400 बीसी तक का टाइम पीरियड रहा।
मालवा कल्चर 1900 बीसी से 1400 बीसी तक का, फिर रंगपुर कल्चर 1700 से 1400 और फिर जोरवे कल्चर 1500 से 900 बीसी। देखिए टाइम पीरियड 2800 से लेकर के 900 बीसी तक ये पूरा का पूरा टाइम पीरियड है इनका। ये ध्यान में रखे रहिएगा कि बिल्कुल आर्डर में है ये, इसी आर्डर में आपको याद रखना है। आहार तब काय था, देखिए 2800 तब 2450 तब 2300 तब 2000 तब 1900 तब 1700 तब 1500, बिल्कुल आर्डर में है। टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग आपको याद रखना है कि कब जो है ये संस्कृति शुरू होती है। ये आर्डर भी आपसे कभी भी पूछा जा सकता है, तो ये आर्डर को भी ध्यान में रखे रहिएगा, ठीक है। आर्डर भी आपसे पूछा जाता है। नाउ चालकोलिथिक कल्चर के तमाम सारे पार्ट की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं झोब कल्चर की, झोब संस्कृति की। झोब कल्चर, झोब संस्कृति की। यहां पर पॉटरी याद रखे रहिएगा, रेड पॉटरी मिली हुई है, लाल बर्तन मिले हुए हैं, ठीक। कहां कहां से मिले हुए हैं? तो राना घुंडई, पेरियानो घुंडई, मेरल घुंडई, डबरकोट, ये सभी कहां स्थित हैं? बलूचिस्तान, पाकिस्तान में। तो राना घुंडई, मरगल घुंडई, डाबरकोट, ये सभी कहां हैं? बलूचिस्तान, पाकिस्तान में स्थित हैं, यहां से मिले हुए। क्वेटा कल्चर, यहां से ब्लैक ऑन रेड पॉटरी, यानी लाल के ऊपर, लाल जो मिट्टी के पके हुए बर्तन हैं उन पर ब्लैक कलर से डिजाइन बने हुए हैं, चीजें ब्लैक कलर से कलर किया हुआ है। Is obtained from Kili Gul Muhammad, Damb Sadat, Pirak Damb, ठीक, ये सभी मिले हुए हैं। It is also known as Togau pottery, इनको हम टोगाऊ पाटरी कहते हैं। टोगाऊ पाटरी का मतलब होता है लॉन्ग नेक पॉटरी, ऐसे बर्तन जिनमें गर्दन बहुत लंबी होती है, लंबी गर्दन वाले जो मिट्टी के बर्तन हैं वो मिले हुए हैं यहां से। ये मेन फीचर है इस कल्चर का, टोगाऊ पाटरी। टोगाऊ पाटरी का मतलब होता है लॉन्ग नेक जो पॉटरी है वो लंबी गर्दन वाले जो बर्तन मिले हुए हैं मिट्टी के, वो यहां से मिले हुए हैं क्वेटा कल्चर से, क्वेटा संस्कृति से। Now come to the next Nal culture, Nal संस्कृति। यहां पर कलर्ड पॉटरी मिली हुई है, रेड के ऊपर अलग अलग कलर किए गए हैं। पॉटरी याद रखे रहिएगा, ये कलात डिस्ट्रिक्ट में मिले हुए हैं, बलूचिस्तान एरिया में, बलूचिस्तान क्षेत्र के कलात डिस्ट्रिक्ट से मिले हुए हैं। कुल्ली कल्चर, सिंपल पॉटरी मिली हुई है मेही से, रोजी, मजेरा, दम्ब और कुल्ली, ये सभी जो है बलूचिस्तान के कोलबा एरिया से प्राप्त हुए हैं। बलूचिस्तान का जो कोलबा क्षेत्र है वहां से प्राप्त हुए।
तो बलूचिस्तान के कोलबा क्षेत्र से जो है कुल्ली इसमें मेन है। इसके अलावा मजेरा दम्ब और रोजी और मेही से भी तमाम सारे कल्चर मिले हुए हैं, पॉटरी मिली हुई है। आते Amri, it was discovered by N Gopal Majumdar. इसकी खोज एन गोपाल मजूमदार ने उन्नीस सौ उनतीस में की and was digged by J M Kajal in 1959 और इसका उत्खनन जे एम कैजाल ने उन्नीस सौ उनसठ में करवाया था। पॉटरी ऑफ आमरी जो कि पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है, resemble with the pottery of Nal culture. ये नॉल संस्कृति की जो पॉटरी मिली हुई है इससे बिल्कुल मेल खाते हैं। Therefore both are combinedly known as Amri Nal culture, इसीलिए इसको हम कहते हैं आमरी नाल संस्कृति। ठीक है, यहां पर समझिए बाई कलर और ट्राई कलर पॉटरी मिले हुए हैं, दो रंग के और तीन रंग के पॉटरी मिले हुए हैं, तो बाई कलर और ट्राई कलर पॉटरी मिली हुई है आमरी और नाल कल्चर में, दोनों जगहों से सेम टाइप के पॉटरी मिले हुए हैं। ठीक, आहार कल्चर की बात करें, आहार संस्कृति की, जी हां बिल्कुल पीडीएफ दिया जाएगा, लेकिन ये पीडीएफ आपके पीपीटी से बिल्कुल अलग रहेगा। जैसा मैं हमेशा करता हूं, पीडीएफ और पीपीटी आपकी अलग रहती है, तो पीडीएफ और पीपीटी आपकी अलग रहेगी। लाइक और शेयर फटाफट फटाफट करते रहें गाइज, लाइक और शेयर जरूर करते रहें। ये जो है अगर हम बात करें तो ये तांबावती कल्चर भी कहलाता है, इसको किया बनास या तांबावती भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है आहार कल्चर, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, समझिएगा यहां पर जो है आहार कल्चर को, आहार कल्चर से ब्लैक एंड रेड पॉटरी के ऊपर व्हाइट डिजाइन बने हुए मिले हुए हैं, सफेद डिजाइन बनी हुई है, पैटर्न टाइप के, ज्योमेट्रिकल पैटर्न टाइप के डिजाइन बने हुए हैं। यहां पर जो है अगर हम बात करें तो ये कहां से मिले हुए हैं? आहार, गिलुंद और बालाथल वाले एरिया से, पाकिस्तान के आहार, गिलुंद और बालाथल वाले एरिया से इसके साक्ष्य मिले हुए हैं। बहुत एडवांस है, इसीलिए इसको तांबावती कहा जाता है। अब देखिए यहां से जो टूल्स मिले हुए हैं, अब देखिए ये सब जो नमकीन बनाने के जो, जो तमाम सारे जो है कॉपर के उपकरण हुए, वो कमंडल कॉपर का बना हुआ, इसके अलावा कमंडल का जो है कुल्हाड़ी बनी हुई, तमाम सारे जो है जो कहा जाता है कि जलाभिषेक का यंत्र मिला हुआ है, जिससे पता चलता है कि शिव की उपासना की जाती रही होगी और शिव का जलाभिषेक किया जाता रहा होगा। बात समझ में आ रही है? कभी आप लोगों ने रुद्राभिषेक किया है तो इस तरीके के जो है चीज का प्रयोग आप लोगों ने किया होगा।
ये वाद्य यंत्र बताते हैं, कुछ बताते हैं कि ये रुद्राभिषेक में इस्तेमाल करने वाला है, कुछ बताते हैं कि इसमें जो है आवाज भी जो है इससे निकलती है, तो जो प्राचीन वाद्य यंत्र है उसका एक प्रिमिटिव सिम्टम बताया जाता है, इसीलिए इसको आहार को हम तांबावती कहते हैं। Why it is known as Tambavati, ये समझ में आ रहा है कि नहीं? किया बनस या तांबावती क्यों कहते हैं, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? Therefore this place is known as Kiya Banas और तांबावती, इसीलिए इसको हम किया बनस या तांबावती कहते हैं। नाउ चालकोलिथिक कल्चर में अगर हम देखें, इसमें कायथा कल्चर मध्य प्रदेश में है, रेड एंड ब्लैक पॉटरी है, it is obtained from this culture, यहां से लाल और काले मृदभांड मिले हुए हैं, and it is contemporary to the Harappa culture in Chambal region. ये चंबल के क्षेत्र में हड़प्पा के समकालीन विकसित हुई। तो चंबल वाले एरिया में हड़प्पा के समकालीन कंटेम्प्रेरी विकसित होती रही यह जो संस्कृति है कायथा कल्चर। इसके अलावा मालवा कल्चर फाइनेस्ट क्वालिटी, सबसे अच्छे क्वालिटी के मृदभांड मिले हुए हैं, इसलिए इनको बहुत बाद का माना जाता है। ठीक है, इसमें अगर हम बात करें तो टैप मिला हुआ है, लगा हुआ टैप यानी टोटी लगी हुई मिली हुई है। एरन से जो तमाम सारे मध्य प्रदेश के एरड़ नामक स्थान से जो तमाम सारे उपकरण मिले हुए हैं, मिट्टी के बर्तन, उसमें टोटी लगी हुई है, टैप लगी हुई है, तो टैप पॉटरी यहां से मिली हुई है। इसके अलावा नागदा एरन मध्य प्रदेश के जो है हैं मालवा वाले एरिया में, यहां से जो है इनके साक्ष्य मिले हुए हैं। तो ये पूरा का पूरा चालकोलिथिक साइट से ये जो है ताम्रपाषाणिक प्लेसेस की बात, तमाम सारे जो साइट्स हैं उनकी बात करते हैं। नाउ द पॉइंट, ये जो पॉटरी के आधार पर अगर हम देखें चालकोलिथिक कल्चर को, इसको हम निम्न प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। सबसे पहले प्री हड़प्पा, ठीक है, फिर हड़प्पन कल्चर, फिर पोस्ट हड़प्पन कल्चर, फिर हड़प्पा आहार कल्चर, फिर कायथा कल्चर, फिर मालवा, तब प्रभास, तब रंगपुर और सबसे लास्ट में जोरवे। यानी जो आर्डर है आपको लगाने के लिए दिया जाता है, इस आर्डर को, इस स्लाइड को याद कर लीजिएगा। एक तो मैंने आप लोगों को टाइम पीरियड के आधार पर बताया था, यह जो है पॉटरी के आधार पर इनका टाइम पीरियड है कि कैसे जो है pre Harappan culture, Harappan culture, post Harappan culture कैसे आया है, और फिर हड़प्पा के बाद जो है हड़प आहार कल्चर, फिर कायथा, मालवा, प्रभास, रंगपुर और जोरवे कल्चर, ये जो पॉटरी के टाइप के आधार पर है डिवीजन, वह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो टाइप ऑफ पॉटरी के आधार पर जो इनका सीक्वेंस है, क्रोनोलॉजी है, ये दिमाग में रखे रहिएगा। सीक्वेंस और क्रोनोलॉजी को टाइप ऑफ पॉटरी के आधार पर याद रखना बेहद जरूरी है। ठीक, आते हैं मेगालिथिक कल्चर की बात करते हैं, आज के लेक्चर का लास्ट टॉपिक।
लास्ट टॉपिक, ये भी अपने आप में काफी बड़ा है और बहुत इंपॉर्टेंट है। साउथ इंडिया में डेवलप हुआ है जनरली, बट ऐसा नहीं है, नॉर्थ इंडिया में भी इसके बहुत सारे अवशेष मिले हुए हैं। इंडिया में मेगालिथिक महापाषाणिक कब्रों की खोज वीडी कृष्णा स्वामी ने 1944 में की थी। It was discovered by VD Krishnaswamy 1944। महापाषाणिक कब्रों की खोज वीडी कृष्णा स्वामी ने 1944 में की। यहां से ऐश मॉन्ड मिले हुए हैं, राख के टीले मिले हुए हैं, मेगा बरिल्स मिले हुए हैं, महापाषाणिक कब्रें मिली हुई हैं, जिनके प्रमुख प्रमुख फीचर्स निम्नलिखित हैं। जैसे अगर हम बात करें तो बर्थ और डेथ, जन्म और मृत्यु, ये दो चीजें ह्यूमन लाइफ की बहुत इंपॉर्टेंट है। Birth and death, two important events of human life, मानव के जीवन की दो प्रमुख घटनाएं हैं। बट यहां पर जो मिला हुआ है ना, there is belief on life after death, कि मृत्यु के बाद भी जीवन है, इसलिए यहां पर उनके साथ उनके बर्तन, अवशेष, यह सभी उनके साथ सुरक्षित दफन किए। समझ में आ रहा है कि नहीं? कमेंट फास्ट, फटाफट फटाफट कमेंट करो गाइस, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ ये समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। फटाफट फटाफट कमेंट करो, जल्दी जल्दी आपके कमेंट आने चाहिए। एज ए सोशल एनिमल, अगर हम बात करें ह्यूमन क्या है, human is a social animal. Relationship between fellow man, death plays an important role. लोगों के बीच में संबंधों में डेथ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, मृत्यु। The tradition, the disposal of dead body beginning with the pit and urn burials of the Neolithic, Chalcolithic times, there occurred various changes in the mode of disposal. जैसे अगर हम बात करें तो शुरुआती दौर में बॉडी को ऐसे ही डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता था, हवा में ऐसे ही छोड़ दिया जाता था, लोगों को जंगलों में छोड़ दिया जाता था ताकि जानवर खा जाए, आकाश मार्गी। इसके अलावा लोगों को बर्तनों में रख भर करके रखा जाता था। कई सारी जगहों से जो है तमाम ऐसे जगह मिले हुए हैं जिसमें घरों के भीतर ही दफन कर दिया जाता था बर्तनों में। कई सारी ऐसी साइटें हैं जहां पर जैसे केव वगैरह को मान लिया गया और उनको जो है एक साथ करके जो है चीज दिमाग में रखा गया, ठीक है। तो ये जैसे केव में ही सभी पूर्वजों को एक साथ रख दिया गया या किसी कुएं में रख दिया गया, किसी गड्ढे में एक जगह पर रख दिया गया, तो इससे जो है अलग-अलग प्रकार के डिस्पोजल टाइप निकल करके आए। और अगर हम देखें तो जैसे जैसे जो है टाइम पास होता रहा, डेवलपमेंट ये लगातार प्रकार जो है अलग-अलग प्रकार के आते गए और आयरन एज तक आते आते लोहे की खोज जब हुई तो हमने डिगिंग बहुत ज्यादा तेजी से किया, क्योंकि आयरन क्या था, वो बहुत हार्ड मेटल था, इससे हमें डिगिंग करने में आसानी हुई। और फिर हमने जो है बड़े-बड़े पत्थरों को तराशना शुरू किया और इसी को हम कहते हैं मेगालिथिक कल्चर, महापाषाणिक संस्कृति कहते हैं। इसमें कई प्रकार के जो है एट टाइप के अलग-अलग बरिल्स मिले हुए हैं साउथ इंडिया में। कितने टाइप के मिले हुए हैं मेगालिथिक कल्चर में कब्रें? आठ प्रकार की। ध्यान दीजिएगा, मेगालिथिक में कितने प्रकार की कब्रें मिली हुई हैं? आठ प्रकार की। सबसे पहला है केर्न सर्कल। केर्न सर्कल में आप देखिए पत्थरों का एक सर्कल टाइप का बना करके तब उसमें जो है जगह जगह जो है लोगों को दफनाया गया हुआ था। यहां से जो है लोगों के अवशेष मिले हुए हैं, ऐसे रख करके, जैसे पत्थर रख करके उनका शरीर रख दिया जाता था और छोड़ दिया जाता था। तो इसको केर्न सर्कल, कि जितने लोगों का शरीर रखा गया उतने पत्थर रख दिए गए एक सर्कल में, तो इसको बोला गया केर्न सर्कल। ऐसे जो है सर्कल बना करके रखे। समझ में आ रहा है? जैसे ही कोई मरता था उसके लिए एक पत्थर रख दिया गया एक सर्कल में कि हमारे पूर्वजों का सर्कल है, और ऐसे जो है मेगालिथिक बरेल को केर्न सर्कल कहा गया। अगला है आपका सिस्ट, जिसमें जो है आप देखिए एक बहुत बड़े पत्थर का जो है एरिया लेकर के डिगिंग करके उसमें जो है पत्थरों में तमाम सारे पूर्वजों को दफन कर दिया जाता था और फिर इसको पैक कर दिया जाता था। फिर कोई मरता था, जाओ पूर्वजों के पास, यहाँ जो है सीढ़ियां थी उतरने के लिए, इसमें रख दिया जाता था, फिर इसको पैक कर दिया जाता था। ठीक है, जब कोई मरता था फिर ओपन किया जाता था, इसको ओपन किया जाता था, पूर्वजों के पास रख दिया जाता था। That is known as cist circle. इस तरीके से देखिए जगह जगह सिस्ट मिले हुए, ठीक है, तो ये सिस्ट टाइप का जो है बरेल मिला हुआ है। इसके अलावा मेन हीर, मेन हीर में क्या होता है, एक बहुत बड़ा पत्थर जो है बरेल साइट के ऊपर लगा दिया जाता है, बरेल साइट के पास में, और यहां पर लोगों को दफन किया जाता था कि वो जो पत्थर है वहां पर हमारे पूर्वज रहेंगे। बड़ा वाला पत्थर दूर से दिखाई देता जाता था, तो वहां ले जाकर के लोगों को डिग करके दफन कर दिया जाता था, यहां पर रख दिया जाता था। तो ये इस तरीके की जो है मेनहीर प्रकार की जो है साइट कही जाती है, जहां पर एक बड़े पत्थर को जो है सिम्टम सिंबॉलिक रूप में इस्तेमाल किया गया। ये मेनहीर टाइप का था। इसके अलावा डोलमेन प्रकार के, डोलमेन में क्या होता था कि अलग-अलग ऐसे जो है पत्थर लगे हुए होते थे और यहाँ पर जो है ऐसे पत्थर लगा करके इनके ऊपर कवरिंग लगाई जाती थी और नीचे जो है फ्लैट सरफेस पर इनको रख करके ऊपर से इनके पत्थर खड़े कर दिए जाते थे। यानी कहने का मतलब है बीच में व्यक्ति को रख दिया जाता था, इस तरीके से व्यक्ति रखा होता था और इधर पहले नीचे पत्थर रख दिया जाता था, उसके बाद इधर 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 पत्थर खड़े कर दिए जाते थे। ऐसे चारों तरफ पत्थर जो है वो अप कर दिए जाते थे। इस तरीके से उसका एक बॉक्स नुमा स्ट्रक्चर बन जाता था। तो ये बॉक्स नुमा स्ट्रक्चर बना लिए जाते थे, इनको कहा जाता था डोलमेन।
ठीक है, 2004 के पेपर में आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा गया हुआ, सीधे पिक्स दे करके ये क्वेश्चन पूछा गया है upsc में। डोलमेंस के बारे में सीधे पिक्स दिया हुआ है, पूछा हुआ है किस प्रकार का मेगालिथिक बरेल है, पिक्स दे करके पूछा हुआ है। तो इसीलिए मैं सारे के पिक्स दिखा रहा हूं आप लोगों को। मशरूम रॉक टाइप के जो है, आप देखिए कैसे दिख रहे हैं, मशरूम टाइप के दिख रहे हैं ना, तो मशरूम टाइप की बरेल हैं। चट्टानों को जो है मशरूम की तरह रखा गया है, चारों तरफ से ऐसे पत्थर खड़े कर दिए गए। जैसे इसमें जो है एक शव रख दिया गया, अब इसके चारों तरफ जो है ऐसे पत्थर खड़े कर दिए गए। अब इन पत्थरों को ऊपर से जो है इसको पूरी तरीके से इसे क्लोज करके अब इसे को ऊपर से जो है एक बड़े पतले पत्थर से इसको ढक दिया गया, जैसे मशरूम टाइप के, तो इसको मशरूम रॉक बरेल कहा गया। तो ये मशरूम रॉक बरेल हैं, इस तरीके से जो है लोगों को यहां पर दफन किया गया, तो ये मशरूम रॉक बरेल है। इसके अलावा बात करें सरपेंट रॉक है, तो इस तरीके के जो है इस पे आकृतियां बनाई गई हैं। आप देख रहे हैं इसमें सर्प बने हुए हैं, सांप बने हुए हैं, आकृतियां यहां पर आपको स्पष्ट हो रही होंगी। जो मैंने आपको सर्कल में किया है इसको मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। इसको आप जो है देखिए तो आपको स्पष्ट रूप में समझ में आएगा। या जो है जूम करने पर आपको यहाँ पर स्नेक की आकृतियां दिख जाएंगी, इसलिए इसको सरपेंट रॉक कहा जाता है। स्नेक की आकृति समझ में आ रही कि नहीं? तो ये जो है सरपेंट रॉक है, इस तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे सरपेंट रॉक है ये। ये सांप की आकृति बनी हुई है, इसीलिए इन पर जो है जो है सांप की आकृतियां बनी हुई हैं, इसलिए इनको कहा जाता है सरपेंट रॉक। अगला है केव बरेल। केव बरेल यानी गुफाओं में जो है लोगों को दफन किया गया, ऐसे जो है अलग अलग चीजें बना करके, अलग अलग गुफाएं अलग अलग परिवार की होती थी। कहा जाता था कि इसमें किसी परिवार के किसी सदस्य का डेथ होता था तो वहां पर ला करके उसको रखा जाता था। अलग अलग कमरों को अपने परिवार के लिए आरक्षित कर लिया था। एक एक केव में बहुत सारे जो है यहाँ पर बरेल्स मिले हुए हैं, कहीं कहीं पर चार चार पांच पांच अलग अलग टाइम पीरियड के। जब उनकी जो है रेडियो कार्बन डेटिंग की गई तो ये पता चला कि इनमें अंतर बहुत है, यानी कहने का मतलब है पीढ़ी दर पीढ़ी इनका इस्तेमाल किया गया बरेल साइट के रूप में। ठीक है, बरेल साइट के रूप में इनका पीढ़ी दर पीढ़ी इस्तेमाल किया गया जब जो है इनका प्रयोग किया जाना शुरू हुआ। इसके अलावा पॉट बरेल जो मिट्टी के बर्तन थे उसमें शव रख करके ढक दिया गया, बड़े बड़े मिट्टी के बर्तन बनाए गए, उसमें जो है रख करके इनको दफन किया गया। इस तरीके से पॉट बरेल है ये, इसमें मिट्टी के बर्तनों में इनको दफन किया गया। तो ये मेगालिथिक बरेल के जो साइट हैं ये आपको कई सारे जगहों से प्राप्त होते हैं, बहुत सारी जगहों से मिले हुए हैं मेगालिथिक बरेल्स की अगर हम बात करें, जैसे नया कुंडा और बोरेगांव महाराष्ट्र में, इसके अलावा चिंगलेपुर तमिलनाडु में, ककोरिया वाराणसी से मिले हुए हैं। इसके अलावा कोटिया प्रयागराज से भी इसके साक्ष्य प्राप्त हुए। तो नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया, पहले ये साउथ इंडिया में ही थे, लेकिन वाराणसी और प्रयागराज से भी मेगालिथिक बरिल मिले हुए हैं। तमाम सारे जो है मेगालिथिक बरिल मिले। अब आते हैं आपको प्री हिस्टोरिक प्लेसेस, उनके ईयर, उनकी सिविलाइजेशन और उनके डिस्कवरर को एक साथ यहां पर हम कवर करते हैं कि जैसे टोन्स रिवर बेसिन, ये 1860 में था, अपर पैलियोलिथिक एज का। आपसे क्योंकि प्लेसेस को देकर के ईयर मिलाने को देता है, कभी-कभी सिविलाइजेशन मिलाने को देता है, कभी-कभी डिस्कवरर मिलाने को देता है। तो अलग-अलग प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है, इसीलिए अलग अलग जो है यहां पर बना हुआ है। कभी-कभी क्या करता है, प्लेस देगा प्री हिस्टोरिक प्लेसेस और उनको मिलाने को देगा ईयर कि कौन से ईयर में क्या था, या कभी-कभी क्रोनोलॉजी लगाने को दे देता है, तो क्रोनोलॉजी भी आप लगा सकते हैं इससे। इसके अलावा अगर हम बात करें कौन से सिविलाइजेशन से कौन सा पार्ट है, कि अपर पैलियोलिथिक से है कि पैलियोलिथिक से कि मीजोलिथिक से, कौन से पार्ट से है, तो ये जो है आप ध्यान दे सकते हैं। और कौन इसकी खोज किया हुआ है उनके नाम लिखे हुए हैं यहां पर। जैसे अगर हम बात करें टोन्स रिवर बेसिन वाला, मैंने आपको बताया था एचपी लामासूरिये ने खोज किया था 1860 में, अपर पैलियोलिथिक से है। पोलावरम 1863 में रॉबर्ट ब्रूसफुट ने खोजा हुआ है, पैलियोलिथिक एज का है। ठीक, सुकुर्द रोहरी सिंध वाले एरिया में 1866 में इवांस ने खोजा है। विंध्यन एरिया में 1867 में सीएल कार्लाइल ने खोजा है। वेल्लारी ये कर्नाटका वाले एरिया में है 1872 में कर्नाटका में विलियम फ्रेजर ने इसको खोजा हुआ है, तो विलियम फ्रेजर जो है इसके इसका वेटर हो गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सोहन रिवर वैली 1928 में डीएन वाहिया ने यहां पर इसके बारे में पता लगाया। पिंडी घेब 1930 में टॉड महोदय ने पता लगाया। कश्मीर वैली में तमाम सारे पैलियोलिथिक प्री हिस्टोरिक प्लेसेस की खोज किया डी टेरा और पीटरसन ने कश्मीर वैली में। साबरमती वैली में एच डी सांकलिया ने खोजा 1941 में, और लंघनाज में 1942 में एच डी सांकलिया ने खोजा हुआ है। लंघनाज वाला पूछा गया था, इसीलिए आपको सारा कुछ बताना पड़ा, तो ये जो है ध्यान में रखे रहिएगा। और हाँ, आप लोगों के लिए UPSC का प्रीलिम्स का कोर्स लॉन्च किया गया है। जनरल स्टडीज बहुत डिटेल में कवर किया जाएगा up to the UPSC level. आप लोगों ने आज देखा होगा कि किस डिटेल में मैंने कवर किया, हर एक पॉइंट बेहद डिटेल में कवर किया जाएगा गाइस। इस कोर्स का प्राइस उनतीस सौ निन्यानवे रुपए मात्र है। आपको ऑफर दिया गया था तेईस तारीख की मध्य रात्रि तक का, लेकिन अभी जो है प्राइस आपका उनतीस सौ निन्यानवे रुपए मात्र, बेहद कम प्राइस पर। इसमें मैं history, geography, ecology, environment, art and culture का सेक्शन पढ़ाऊंगा।
कासिफ अंसारी सर आप लोगों को पॉलिटी और गवर्नेंस का सेक्शन पढ़ाएंगे। चंदन रोशन सर आप लोगों को इकोनॉमिक्स और मिसलेनियस का सेक्शन पढ़ाएंगे। डॉक्टर जुबैर एहसानी सर आप लोगों को साइंस और अदर रिलेटेड पोर्शन जो साइंस के हैं उनको पढ़ाएंगे। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। यूपीपीसीएस का प्रीलिम्स का भी कोर्स लॉन्च किया गया है, सेम प्राइस है, वैलिडिटी सेम है, वन ईयर की वैलिडिटी है कोर्स की। और यहां पर 200 से ज्यादा लाइव क्लासेस आपको मिलने वाली हैं, जैसा कि उसमें भी मिल रही थी। 300 से ज्यादा लाइव आवर, 120 से ज्यादा PDF, dedicated doubt solutions, 3000 plus practice question मिलेंगे आपको। खास बात समझिए, जनरल स्टडीज का पूरा का पूरा सेक्शन आपको कवर किया जाएगा, जीएस फुल्ली कवर किया जाएगा इसमें। इसके अलावा एमपीपीएससी को ध्यान में रखते हुए भी कोर्स लॉन्च किया गया आज से। प्राइस सेम है, बहुत मिनिमल प्राइस रखी गई है और इसमें भी जीएस का पूरा सेक्शन कवर किया जाएगा। वैलिडिटी वन ईयर की है, सो जल्दी से जल्दी एडमिशन लीजिए गाइज। bpsc को भी ध्यान में रख करके कोर्स लॉन्च किया गया है, ठीक। प्राइस सेम उनतीस सौ निन्यानवे रुपए, तो इसको आप परचेज कर सकते हैं, जिस भी कोर्स में आप चाहे एडमिशन ले सकते हैं। जल्दी से जल्दी एडमिशन लीजिए क्योंकि बहुत तेजी से एडमिशन हो रहे हैं। प्राइस हम लोगों ने कम रखी है तो एडमिशन बहुत हो रहे हैं और इस वजह से हम जल्द से जल्द इसको क्लोज भी कर देंगे। सो फटाफट फटाफट एडमिशन लेना शुरू कर दीजिए गाइज। ये तमाम सारे जो है कोर्सेज। इसके अलावा अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो online benchers के ऐप पर आकर के आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप जो है, इसके अलावे जो हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है वहां पर आकर के हमसे संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर, चैट ग्रुप पर आकर के चीजें पूछ सकते हैं। आपको फुल यहां पर गाइडेंस दिया जाएगा, सब कुछ फुल डिटेल में पढ़ाया जाएगा। UPSC लेवल पर सारी तैयारी की जाएगी ताकि आपको UPSC और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन को लेकर के जो तमाम सारे आपके दिमाग में हर्डल्स बने हुए हैं उन हर्डल्स को आप ब्रेक करें और सक्सेस आपका हो। सो गाइज, online bencher के साथ बने रहिए। जो लोग आज नए थे वह online bencher के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। एक दो क्लासेस के बाद आप लोगों की क्लासेस वह कोर्स पर चलेंगी। अभी तो डेमो दिया गया था, डेमो के बाद फ्री क्लासेस बंद हो जाएंगी, केवल कोर्स में जो एडमिशन लिए रहेंगे उन्हीं के लिए क्लासेस अवेलेबल रहेंगी। सो जल्दी से जल्दी एडमिशन जरूर ले लीजिए गाइज आप लोग, ठीक है। बाय बाय, जय हिंद ऑफिसर्स।